तो आज में खिलने जा रहा हूँ 100 Days in Supermarket Simulator जहाँ पर इस छूटी सी दिखने वाली दुकान को मेरे को एक बड़ी आसा Supermarket बनाना है और यहाँ से इतना पैसे कमाना है कि मैं अंबानी से भी करोड़ बती बन जाओ और उसे के साथ अपने Supermarket को fully expand करने के लिए जो भी एक्सपैंड करने के लिए जो भी एक्सपैंड करना है और साथ में storage को भी fully expand करनी है फिर employees को hire करना है और यहाँ पर जितने भी products का license है वो भी मेरे को खरीदना है उसे के साथ 100 levels भी करने तो बहुत सारे चीज़े है इतने सारे चीज़े 100 days में में कर पाऊंगा कि नहीं यह तो मेरे को भी नहीं पता तो आईए साथ में जानते हैं तो guys यही है वो जो Supermarket जिसको मेरे को most profitable business बनाना है फिलाल तो एक बार देख सकते हो यह Supermarket तो बहुत दूर की बात है फिलाल एक दुकान भी कहने लाइक नहीं है सिर्फ यहां पर तो दो self है और کम से कम एक normal दुकान में भी कारोड़ पती बन जायungंगा उसको भी बीट कर देंगे मारकेट से कुछ सामान को ओर्डर कर देता हूं फिलाल यहां पर च्छ ऐटम हैं मैंक काम करता हूं सब कुछ एक एक और कर ही देता हूं ओके यार यहां पर 96$ मेरे पास त्रफ 50$ ही है चलो यहां पर जो महंगा है ना उसको मैं निकाल देता हूं उके इन दोनों को मैंने निकाल दिया I think अभी मैं order कर सकता हूँ तो order कर देते हैं चलो बढ़िया अपना order भी आ चुका है selfs भी यहाँ पर है तो मैं जल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूँ तो मैंने जितने भी सामान को order कर दिया वो मैंने यहाँ पर selfs में fill कर दिया और साथ मैं मिरे को यहाँ पर price भी decide करना पड़ेगा तो फिलाल market price तो 3.7$ है मैं एक काम करता हूँ round figure रख देता हूँ 4$ कर देते है चलो बढ़िया market से भी ज़्यादा price है तो सबका price मैंने यहाँ पर रख दिया है मैंने सबका round figure रख दिया और market price से मैंने ज़्यादा रखा है अगर नहीं लेंगे तो मिरे को price को कम करना पड़ेगा फिलाल तो मैं अपनी दुकान को open कर देता हूँ ओकी चलो एक मैडम जी आ चुकी है एक काम करो मैडम जी एकदम अराम से न सारे सामान ले लो कोई जल्दबाजी नहीं है यार ये तो सिर्फ दो ही लियाता है यार चलो इनको मैं change दे देता हूँ ओ भाई दू कहां से निकल गया ते ठीक है इसने तो सिर्फ एक ही चीज लिया है चलो ठीक है कार्ड भाई एक चीज के लिए कार्ड वो भी 4 डॉलर्स बस इसने भी एक ही लिया यार ये तो सिर्फ एक एक चीज लेकर गया है यार मेरे को तो लगा एक ही बार में सारे चीज़े लेकर चले जाएंगे लगता है इनकी गर में काफी कम लोग रहते हैं तो यहां पर दुकार में एक और आ गया देखो ये भी एक ही चीज ले रही है अरे भाई सब सिर्फ लिया तो एक ही चीज और तीया 100 डॉलर्स ये कम से कम 2-3 चीज़े तो ले लेते हैं तो अभी तो मेरे पस थोड़े बद पैसे है तो मैं एक काम करता हूँ इन दोने चीज़ों को भी और कर देते हैं 50 डॉलर्स हो जाएंगे चलो डीगे मैं और कर देता हूँ और साथ में मैं यहां पर फिल भी कर देता हूँ इसका प्राइस में कितना रखो हूँ 6 डॉलर्स रख देता हूँ इसका प्राइस पांच डॉलर्स रख देते है चलो अभी मैंने इन दोने का भी प्राइस सेट कर दिया यहाँ पर कुछ कुछ कस्टमर्स आए यहाँ सिर्फ एक एक चीज ही ले रहे यार और उपर से कार्ड यूज कर रहे लगता है इन लोगों के गर के पास ही अपने दुकान है इसलिए सिर्फ एक एक चीज ले रहे चलो मेरे इसाब से इसको देखने से तो काफी अमीर लग रहा है यह सारे सामान ले लेगा यह सिर्फ एक ही लिया यार यह देखो सिर्फ यही के लिए और यह भी card यूज़ कर रहे है यहाँ पर यह लोग cards जादा यूज़ कर रहे है तो काईस अभी तो 9 बज गए मेरे अपनी दुकान को बंद करने की time हो चिका है तो day 1 पे हमने लगबख 20 customers को satisfy किया और साथ मैं मैंने 64 dollars को profit भी कमाया तो फिलाल तो next day start करते है सबसे पहले तो मैं अपनी दुकान को open कर देता हूँ वैसे अभी मेरे पास काफी सारे पैसे है तो मैं एक काम करता हूँ यह सब कुछ न एक एक मैं extra order करी ही देता हूँ कितने होंगे चलो 97 dollars का है और यह order भी आ चुका है जल्दी से मैं यहाँ पर fill कर देता ह तो guys fill तो मेरे को एक product के license करीना है वो शायद मेरे को यहाँ पर management में मिल जाएगा हाँ यह देखो license मेरे को खरीना है लेकिन यह 200 dollar का है और store level भी 3 होनी चाहिए store level तो fill 3 ही है लेकिन इसे purchase करने के लिए 200 dollar चाहिए अभी मेरे पास हुतने नहीं है मेरे को और थोड़े से sales यह चलो अभी इसका clear है वैसे मेरे सबसे सबसे पहले मेरे को चीज़े order कर लेनी चाहिए ने तो फिर पैसे नहीं बन पाएंगे तो मैं एक काम करता हूँ वापस यह जितने भी है ना एक एक order कर देते है 97 dollars होंगे चलो ठीक है कोई बात ने मैंने यहाँ पर order कर दिया और साथ म अपने सामान तो एकदम fast delivery पर आ भी गया तो मैं जल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूँ तो सारे सामान वापस से मैंने यहाँ पर fill कर दिया और यहाँ पर काफी सरे customers भी आ चुके है तो मैं एक काम करता हूँ जल्दी से इनका check out कर देता हूँ चलो आकरी customer को भी मैंने check out कर दिया तो अभी next day start करते है day to be complete हो चुकी है इस बार तो मैंने सिर्फ 30 डॉलर का ही profit कमाया चलो next day को start करते हैं वैसे आज ना oil की price कम हुई है और sugar की price बढ़ गई है तो मैं एक काम करता हूँ sugar की price बढ़ा देता हूँ और oil की price I think चलो ठीक है round figure बढ़िया रहेगा oil का price जैसा है वैसा ही रखने वाला हूँ और दुकान को भी open कर देते हैं खिलाल तो मेरे को जिल्दी से 200 डॉलर कमाना है ताकि मैं अगले products का license करी सकूँ यार लेकिन एक भी customer अभी तक आया क्यों नहीं सारे लिफ्स हो रहे है क्या ओके गाइस तो 200 डॉलर तो होच के तो मैं एक काम करता हूँ जिल्दी से अगले products का license purchase कर लेता हूँ चलो मैंने I think 6 products का license जो है purchase किया है फिलर मेरे पस पैसे तो है नहीं उनको order करने का तो मेरे को और sales यहाँ पर करनी पड़ेंगी विसे भी अपने दुकान में तो अच्छ तो का इस फिलाल तो मेरे पस थोड़े बत पैसे हो चुके है तो मैं एक काम करता हूँ market से यह वाली चीज़े भी order कर देता हूँ I think शायद cheese और milk रखने के लिए मेरे को freeze लिया नहीं पड़ेगी सबसे पहले तो मैं एक काम करता हूँ इन चीज़ें को रहने देते हैं और बागी चीज़ें को मैं order कर देता हूँ चलो ठीक है यहाँ पर मैंने purchase कर लिया और यह सामान भी आ चुके है जल्दी से मैं यहाँ पर fill कर देता हूँ इनका price कितना रखना है वैसे market price तो लगबग 10$ का है तो मैं 11$ रखने वाला हूँ और black tea का तो लगबग 5$ है तो मैं 6$ रख देता हूँ चलो यहाँ पर वैसे भी कुछ customers आ चुके है जल्दी से मैं इनका चिकोट कर देता हूँ और भाई सब यार यह लोग ड़ा कभी-कभी 100$ लेकर आ रहे सिर्फ एक ही चीज़ ले रहे है तो मैं दे देता हूँ अच्छी बत यह है कि अपने पास तो काफी अ यहाँ पर करनी पड़ेगी तब जाकर 200$ जो है बनेंगे इनको एक्स नहीं मिला है यही कहरे शायद वैसे अपने पास तो फ्रीजी नहीं है मैं एक्स कहां से रखूंगा ओके तो आज का दिन भी complete हो चुका है वैसे day 3 में तो सिर्फ 16 customers ही आये है और उन में से आदे तो product ही यार मेरे सबसे क्या है कि वो देर से सोते होंगे यहाँ पर ने एक storage भी है I think बाद में मैं इसे खरी सकता हूँ फिलाल तो मैं इसके अंदर तो जाने ही पा रहा हूँ एक बार मैं चेक करता हूँ यह शेहर कितना जादा बड़ा है यहाँ पर तो काफी अच्छे अच्छे $34 तो हो चुके हैं तो मैं काम करता हूँ जिल्दी से ना फ्रीज को order कर देता हूँ अरे यार और चाहिए होंगे फिलाल तो यहाँ पर एक customer आ चुका है तो इनको भी $34 का order है तो मैं कर देता हूँ फिलाल तो जिल्दी से मैं फ्रीज को order कर देता हूँ फ्रीज भी आ चु लेकिन इसके लिए मेरे को सामान भी order करने है तब से पहले तो मैं इनको चेकोड कर देता हूं तो थोड़ी बहुत पैसे जो है बन चुके है अभी देखता हूं मैं कितने चीज़ों को order कर सकता हूं 64 डॉलर से लगेंगे चलो ठीक है मैं order कर देता हूं और साथ में अपने सारे सामान भी आ चुके है तो मैं जल्दी से यहाँ पर water bottles fill कर देता हूं ओके चलो तो सारे सामान मैंने यहाँ पर fill कर दिया इस box को अभी मैं यहाँ पर ही रख देता हूं तो अभी water bottles का price मैं 3 डॉलर कर देता हूं और साथ में cheese का 4 डॉलर मैं ज़्यादा तर ना यहाँ पर round figure ही लगा रहा हूं ताकि क्या है कि मेरे को billing करते समय आसानी होगी यहाँ पर तो काफी सरे customers आ चुके जल्दी से इनका billing कर देता हूं वैसा यार यहाँ पर कुछ चीज़ा मेरे को order करने पड़ेंगे काफी ज़्यादा तो sale हो चुके है तो अभी मेरे पस तो काफी अच्छे कर से पैसे भी है तो मैं एक काम करता हूं जल्दी से जितने भी चीज़े हैं ना सब मैं एक एक order कर देता हूं वैसे अपने freeze already fill हो चुकी है तो मैं इन चीज़ें को order नहीं करने मला हूं बाकी चीज़ें को order कर देते हैं अरे यार यहाँ पर ही 200 डॉलर हो जाएंगे तो फिलाल एक काम करता हूं ब्लैक ती निकाल देता हूं चलो अभी इन चीज़ें को order कर देते हैं अपना चलो order भी आ चुका है जल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूं चलो बड़ी है यहाँ पर सामान तो मैंने fill कर दिया वैसे यहाँ पर बहुत सारे customers आ चुके जल्दी से इनका check कर देता हूं चलो सब का मैंने यहाँ पर check out कर दिया और day भी finish होने का आच चुकी है तो आज का दिन भी complete हो चुके है ओके तो सबसे पहले मैं अपने दुकान को open कर देता हूं यहाँ पर milk तो almost fill हो चुके है तो मैं वापस बर देता हूं ऐसे air धीरे धीरे ना अपने भी काफी अच्छे से sales हो रहे 50 डॉलर पर मैंने स्टार्ट किया था और यहाँ पर अपने स्टोर में भी काफी अच्छी से सामान भी है और उपर से मेरे पास भी लगबख 75 डॉलर के करीब भी है तो यह काफी अच्छा है तो फिलाल एक customer आ चुकी है तो मैडम जी आपको तो सिर्फ milk चाहिया था और साथ मैं pasta भी लिया था चलो ठीक है इनको मैं check out कर देता हूँ तो गाइस अभी मेरे को अपनी supermarket का थोड़ी सी section को बढ़ाना है तो वसके लिए मेरे को यहाँ पर खरीदना पड़ेगा तो growth पे जाते है section 2 मेरे को खरीदना है $350 पर मिलेगा almost मेरे पास है बस कुछी checkouts को मेरे को करने पड़ेंगे फिर मेरे पास पैसे हो जाएंगे लेकिन मेरे को ऐसा रखते है कि मेरे को अपनी सामान को थोड़ी से fill करने पड़ेगा यहाँ पर देख सकता हो काफी सारे सामान भी sale हो चुके तो सबसे परे तो मैं सामान को order कर देता हूँ चलो बड़े कितना होंगे $64 हो जाएंगे चलो मैं इनको खरीद लेता हूँ क्या है कि सामान रहेंगे तो फिर मैं इनको sale करकर पैसे बना सकता हूँ वैसे तो यहाँ पर बहुत सारे customers आ चुके तो मैं जल्दी से इनको check out कर देता हूँ लाइन तो कुछ जादा ही बढ़ गया चलो जितने भी ते सब को मैंने check out कर दिया तो अभी जल्दी से सामान को fill कर देता हूँ यार मेरे को ऐसा लगता है कि एक और fridge को मेरे को लेनी चाहिए क्या है कि अब बहुत जल्दी fill हो जा रही है चलो बढ़िया यहाँ पर सारे सामान को मैंने fill कर दिया अभी इनका check out बाकी है चलो इनका भी मैंने check out यहाँ पर कर दिया और day भी finish हो चुकी है तो day 5 पे मैंने 22 customers को satisfy किया सिर्फ एक ही customer को product जो है नहीं मिला और इस पर तो लगबख 200 dollar का profit भी मिली है तो काफी अच्छी बात है वैसे टी place का price थोड़ा सा increase हो चुकी है तो मैं एक काम करता हूँ इसका price बढ़ा देता हूँ तो guys फिलाल 350 dollars भी हो चुके है तो मैं जल्दी से यहाँ पर growth में section 2 भी buy कर लेता हूँ तो अभी देखते हैं कितना increase हुआ है ओके यहाँ तक जो space है यह increase हो चुका है तो मैं एक काम करता हूँ अपनी shelves को थोड़े से पीचे कर देता हूँ तो अभी अपने दुकान में तो काफी जादा अच्छा कासा space है लेकिन क्या है कि मेरे को और कुछ shelves को भी buy करना पड़ेगा और साथ मैं यहाँ पर वापस मेरे को सामान order करकर fill भी करना है प्रिज भी देख सकतो काफी सारे सामान बिक चुके है तो यह भी मेरे को order करना है तो अभी क्या है कि लोग ना काफी अच्छे सामान भी ले रहे तो यह काफी अच्छी बात है यह देखो कितने सारे सामान ले रहे पहले एक-एक सामान लेते थे लेकिन अभी काफी अच्छे से sales हो रहे तो फिलाल तो मेरे पस काफी अच्छे से पैसे भी है और यहाँ पर काफी सेल भी हो चुकि है तो मैं एक काम करता हूँ वापस ना ये सारे सामान एक-एक मंगवा लेता हूँ तो यहाँ पर 220 डॉलर्स हो जाएंगे चलो मैंने इसे ओर्डर भी कर दिया है तो अपना डेलिवरी तो बहुत तेजी से आ जाती है तो मैं भी यहाँ पर फिल कर देता हूँ वैसे हैर सबसे पिलाना मेरे को एक और फ्रिज यहाँ पर लेनी पड़ेगी क्योंकि देख सकतो सारे सामान जल्दी से फिल यहाँ पर हो जा रहा है चलो आज का दिन भी अल्मॉस्ट कम्प्लीट हो चुका है तो अभी अगले दिन का स्टार्ट करते है I think milk का price जो है down हो चुकी है और सेरेलिक का price जो है जादा हो चुकी है यहाँ पर तो यह $60 हो चुका है यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ $80 कर देता हूँ I think यह जादा price हो जाएगा ठीक है अगर वो लोग नहीं लेंगे न तो इसका price में कम कर देता हूँ लेकिन और भी कुछ चीजे है जिनका price जो है कम हो चुकी है सबसे पहले तो अपने दुकान को open करते है एक बार मैं यहाँ पर चेक कर देता हूँ milk का price गिर चुकी है और साथ में coffee का भी price जो है गिर चुकी है एक बार मेरे को यहाँ पर चेक करना पड़ेगा ओके coffee का price तो काफी जादा गिर चुकी है मैं इसका तो फिर 10 डॉलर कर देता हूँ तो guys अभी समय आ चुका है कि अपना super market का नाम रखने का तो फिलाल मैं एक बार यहाँ पर चेक कर लेता हूँ नाम रखने के लिए कितने पैसे लगेंगे वैसे यहाँ पर ना मेरे को rent भी देना पड़ेगा I think यह कुछ bills है ठीक है मैं इने pay कर देता हूँ ओके मेरे को यहाँ पर rent भी देने पड़ेगी और हर दिन का I think 20 डॉलर का rent होती है चलो ठीक है इनका में rent भी दे देता हूँ वैसे मैं यहाँ से ना अपने store की name को change कर सकता हूँ 250 डॉलर लगेंगे तो के मेरे को और थोड़े से sales करने पड़ेंगे चलो बढ़िया अभी मेरे पास उतने पैसे तो हो चिक है कर बताना मैं कौन सा नाम रखूँ वैसे यहाँ पर तो मैं इनका color भी change कर सकते है चलो ठीक है तो फिर अपने channel की color जैसा रखता हूँ एकदम yellow color और background वैसे black color कैसे रहेगा नहीं यार यह तो suit ने कर रही है एकदम red color करते है चलो अभी ठीक है एकदम देखते है कैसा लग रहे ओर भाई सब काफी बढ़िया लग रही है माईनी market चलो काफी बढ़िया है फिलाल इनको मैं check out कर देता हूँ अभी ना काफी अच्छे से sales हो रहे यार तो guys आज का दिन भी complete हो चिका है तो अभी next day को start करते है I think sugar का price drop हो चुकी है और milk का cheese का price जो है increase हो चुका है फिलाल तो मैं यहाँ पर cheese रख देता हूँ तो एक बाद check करते है कितना increase हुआ है मैं एक काम करता हूँ तो फिर इसे पांच डॉलर कर देता हूँ milk का price चलो ठीक ही है यहाँ पर काफी सारे चीज़ है जो sale हो चुके अभी मेरे पास काफी अच्छी से पैसे भी है तो मैं एक काम करता हूँ वापस ना सब कुछ एक एक order कर ही देता हूँ चलो मैंने यहाँ पर order कर दिया I think मैंने अपने दुकान को open ही नहीं किया तो थोड़े बहुत पैसे तो बन चुके एक बार मैं फ्रिज़ का कॉश्ट देख लेता हूँ हाँ 200 डॉलर का ही है ना चलो ठीक है मैं यहाँ पर एक और तो order कर सकता हूँ और यहाँ पर बड़ी फ्रिज़ भी है एक कामगर तयार यह बहुत जादा महेंगा हो जाएगा फिलाल के लिए मैं यही मंगवा लेता हूँ चलो बड़ी अपना फ्रिज़ भी आ चुकी है और साथ में मैंने यहाँ पर फिल भी कर दिया तो अभी काफी बड़िया लग रही है और यहाँ पर बहुत सारे कस्टमर्स भी आ चुके है तो गाइस अभी तो एक ओट टास्क है आई तिक मिरे को यहाँ पर पेंट्स ओर्डर करने है एक बार देख लेता हूँ कितना है पेंट्स का प्राइस ओके दो सो डॉलर का पेंट्स मिरे को मिल जाएंगे कुछ जादा ही महंगा है एक काम करता हूँ कौन सा कलर करूँ यह इलो कलर कर दूँ क्या यह डिफॉल्ट पेंट है विसे अलरेड़ी पेंट यहाँ पर लग चुका है ना तो फिर मैं यह ओर्डर करूँग तो बिकारी है तो मैं दूसरा कलर को ओर्डर करता हूँ एक पर देखते कितने कलर से बहुत सरे कलर से है मैं यह वाइलेट कलर को ओर्डर करने वाला हूँ चलो इसे मैं पर्चेस कर लेता हूँ महंगा है वैसे तो तो यहाँ पर चेकोट के लिए लोग आ चुके इनका मैं एक बर check out कर देता हूँ तो अभी इना अपना paint भी आ चुकी है यहाँ पर मैं paint करकर देखता हूँ ओके चलो बड़ी है एक अलर तो मिरे को पसंद आया तो paint तो खतम हो चुकी है मैंने आदा तक ही paint कर पाया और यहाँ पर बाकी बज़िया इसे भी मिरे को paint करनी है फिलल तो इसे मैं डेश में fake देता हूँ सबसे पहले इनका check out में कर देता हूँ ओके तो इनको भी मैंने check out कर दिया तो next day को start करते है day 8 भी complete हो चुकी है तो आज तो water bottle और sugar powder का price जो increase हो चुकी है सबसे पहले मैं यहाँ पर देख लेता हूँ water bottle का price तो ठीकी है sugars का मैं एक बर यहाँ पर देख लेता हूँ sugars का भी price यहाँ पर ठीकी है मेरे सबसे ना काफी सारे सामान भी sell हो चुके है तो मेरे को सबसे पहले salmon को order करना है मेरे सबसे इस केलोक्स को ओर्डर करने की ज़रूद ने और साथ में सुगर को ओर्डर करने की ज़रूद ने ब्रेट्स भी मेरे पास ठीक टाक है और बाकी चीज है यहाँ पर वाटर बॉटल्स भी है मिल्क भी है चीज भी है एक्स में एक्स्ट्रा मंगवा लेता हूँ और ये भी ओर्डर कर देते हैं तो कितने पैसे हुए तो कि 250 डॉलर के करीब तो मैं यहाँ पर ओर्डर कर देता हूँ सबसे पहले यार दुकान बंद क्यों हो जाती है दुकान को ओपन कर देते हैं चलो बढ़िया यहाँ पर मैंने सामान भी फिल कर दिया और फ्रिज को भी मैंने यहाँ पर काफी अच्छे से फिल कर दिया वैसे यहाँ पर चेकोड के लिए लोग आ चुके है तो मैं जल्लिस इनका चेकोड कर देता हूँ ओके तो सबको मैंने यहाँ पर चेकोट भी कर दिया यार वैसे मैं एक बात चेक करता हूँ क्या मैं employee को hire कर सकता हूँ क्या यहाँ पर hire पर चलते है उके मेरे को level 10 करने पड़ेगी अपनी store level को और अभी तो अपने store level सिर्फ 8 है तो employee को तो hire मैं नहीं कर सकता हूँ और उससे भी पहले मेरे को अपनी color को complete करना पड़ेगा यहाँ तक ही मैंने color किया था वैसे color के लिए 200 dollars लगेंगे वो मैं बाद में करूंगा नहीं तो ठीक है यार मैं order कर देता हूँ I think मैंने यही वाला color order किया था इतना मेरे को याद है वैसे गलती से कोई दूसरा color order कर दूँगा तो दिक्कत हो जाएगा शायद यही color है मैं एक बार order कर देख लेता हूँ 200 dollars का है काफी महंगा है यार color तो यहाँ पर और वैसे भी मैं ज़्यादा paint भी नहीं कर सकता हूँ यह तो बहुत ज़्यादा में गयर एक बार में 200 dollars लगेंगे यह फिलाल यहाँ पर देखो कितने सारे सामान यह ले रहा है चलो income मैंने check out कर दिया तो अभी क्या है कि customers भी ना काफी अच्छे से सामान ले रहे तो मेरे को उतना दिक्कत नहीं हो रही है तो आज का दिन भी complete हो चीकी है तो अभी मैं जिल्दी से next day को start कर देता हूँ वैसे T का price थोड़ी सी increase हो चीकी एक बार मैं check कर लेता हूँ जाद तो increase नहीं हुई है तो मैं इतना ही price रखने वाला हूँ और सबसे पहले तो अपने दुकान को open कर देते हैं वैसे अभी मेरे पसना काफी अच्छे कैसे पैसे है तो मैं सोच रहा हूँ और कुछ products का license मैं ले लेता हूँ 400 dollars मेरे को देने पड़ेंगे और 6 products का license मेरे को मिल जाएगा तो मैं यहाँ पर purchase कर दिया और साथ में यहाँ पर जो भी license मैं ने purchase किया रहा इनका भी products buy कर लेते कितना है और मेरे को थोड़े बद पैसे चाहिए होंगे फिलाल यार customers ना बहुत देर के बाद आते है यार मैंने 8 बजे दुकान को open गया 9 बज गया तो अभी मेरे को थोड़े बद पैसे मिल चुके तो मैं इन भी order कर देता हूँ और यहाँ पर मेरे को fill भी करना है वैसे हैर साथ मैंने इनका price पर मेरे को रखते जाना पड़ेगा market price तो 6.6 डॉलर का तो मैं 7 डॉलर रख देता हूँ ओके चलो I think यहाँ पर मैंने सबका जो price है set कर दिया है हाँ मैंने यहाँ पर सबका price set कर दिया तो काफी बढ़िया है चेकोट के लिए भी काफी सारे लोग आ चुके है तो मैं जल्दे से इनका चेकोट कर देता हूँ तो guys फिलाल जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो मैंने यहाँ पर एक employer को रख दिया है तो अभी मेरे को चेकोट करने की कोई जरूरत नहीं है तो अब से यही चेकोट करेगा और साथ में यहाँ पर मैंने दो shelfs भी order करके रख दिया है वो बीच में तो उड़ा सा गलती हो गया वो recording नहीं हुआ आदा गंटा या फिर ऐसा कुछ recording नहीं हुआ था वैसे तो मैंने यहाँ पर काफी सारे सामान भी order करके रख दिया है तो मैं एक काम करता हूँ जल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूँ वैसे मैंने ज़्यादा कुछ नहीं किया यहाँ पर मैंने paint complete कर दिया और साथ मैं मैंने यहाँ पर employee को भी रख दिया है तो फिलल तो यहां पर बहुत सारे सामान को मैंने ओर्डर कर दिया तो सबसे बिले मैं यहां पर फिल कर देता हूँ यह वैसे न यह डेस्ट बिन में बार बार जाने का दिक्कत हो रही है अगर हम यहां पर यह एक डेस्ट बिन रख पते है तो क्या है कि मैं fill यहाँ पर कर देता और यह जो खाली box है न मैं यहाँ से फेक सकता था, तो बार-बार मेरा को यहाँ पर dashbird में जाने की ज़रूद नहीं है तो अभी क्या है कि यह check out में है तो मैं यहाँ पर सामान वगेरा fill कर सकता हूँ और यहां पर काम करते रहेगा तो फिलाल मैंने यहां पर जितना मैं फिल कर सकता हूं उतना मैंने यहां पर फिल कर दिया आई ती मेरे इस अब से मिनको और थोड़े सा lights order करने पड़ेंगे, यहाँ पर देख सकतो काफी ज़्यादा अंदेरा है, जल्दी से इसका check out कर दोगे, तो हम next day start कर देते हैं, तो day 14 चल रही है आज, और आज तो profit ने बहुत ज़्यादा लुकसान हो गया, फिर ठीक है, अगले दिन को start करते हैं, तो अभी तो slice bread का जो price से वो increase हो चीए है, मैं एक बच चिक कर लेता हूँ, काफी ज़दा increase हुए है, तो मैं 5 डॉलर कर देता हूँ, चल अभी काफी बढ़िया है, तो अभी सबसे बहले तो मैं दुकान को भी open कर देता हूँ, वैसे अभी देख सकतो अपने दुकान काफी ज़्यादा प्यारा लग करते हैं, वैसे यहाँ पर और भी सामान है, मैं थोड़ी बहुत I think fill कर सकता हूँ, चितना मैं fill कर सकता हूँ, उतना मैं fill कर देता हूँ, तो थोड़ी बहुत सामान मैं यहाँ पर fill कर दिया है, तो चिकोट का काम तो यह काफी बढ़िया तरीके से कर रहा है, तो फिलाल मैं काम कרתा हूँ कुछ lights को न ओर कर देता हूँ lights होनी जरूरी है पर चलो मैंने तीन को order कर दिया रात में क्या है कि ठीक से नहीं दिखाई देता ने तो एक मैं यहां पर लगा देता हूँ और दूसरा मैं यहां पर लगा देता हूँ तो लाइट्स पे मैंने काफी अच्छे से लगा दिया वैसे मेरे पस एक और बॉक्स पड़ा है लेकिन अभी ज़रूत नहीं है इसका तो अभी क्या है कि यहाँ पर भी अंदेरा नहीं रहेगा मैं एक बार लाइट चालू करकर देख लेता हूँ हाँ यह हुई ना बात अभी देखो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा एकदम चमक रही है यहाँ पर कुछ शेल्फ खाली हो चीक है यहाँ पर मैं फिल कर देता हूँ तो अभी क्या है कि सेल्स भी काफी अच्छे से हो रहे तुम लग अगर देखोगे न好好 काफी सारे सामान भी ले रहे तो मिरेको जल्दी जल्दी यहाँ पर फिल करते रहे ना बढ़ेगा ठिलल तो अभी मरे पस काफी सारे पैसे है तो मैं एक बर चिक करता हूँ और अभी मैं क्या कर सकता हूँ ये वाला और दो shelfs को मैं order कर देता हूँ और इसी के साथ मेरे को और प्रोडक्स भी चाहिए होंगे तो मैं काम करता हूँ सब ना एक एक और मांगवा देता हूँ वैसे ये बहुत जादा पैसा हो जाएंगे जितना मेरे को लगता है 800 डॉलर के करीब हो जाएगा वैसे मेरे पास उतने पैसे तो है ही मेरे को बस और थोड़ इसे पैसे चाहिए I think एक चेकोड हो जाएगा तो मेरे को पैसे मिल जाएंगे हाँ मेरे को पैसे तो मिल गए तो मैं काम करता हूँ जिल्दी से पर्चेस कर लेता हूँ तो सबसे पहले न इस शेल्फ को लेते हैं कहां पर रखो एक शेल्फ को न मैं यहां पर रख देता हूँ सबसे पहले मेरे को इस पेंट बॉक्स को निकालना पड़ेगा इसको फिलाल एक काम करता हूँ अभी के लिए बाहर रख देता हूँ इसका भी जरूत नहीं है, यहाँ पर रख देते हैं तो अभी इस shelf को मैं ऐसा रख देता हूँ तो selfs तो मैंने यहाँ पर काफी अच्छे से लगा दिया तो अभी जो सामान मैंने order किया ना इनको भी जिल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूँ यहर वैसे साथ में न मेरे को एक और employee को रखना पड़ेगा जो मतलब यहाँ पर सामान में जैसे order किया ना तो वो fill कर देगा तो ऐसे employee को मेरे को रखना पड़ेगा मैं एक बार check करता हूँ उसके लिए मेरे को क्या करना है management में जाते है, hiring में देखते है यहाँ पर यह देखो, restocker मेरे को मिल जाएगा लेकिन इसके लिए मेरे को storage चाहिए और साथ मेरे को racks purchase करने पड़ेगे और उसी के साथ मेरा जो store का level है वो 15 होनी पड़ेगी फिलाल तो मेरा level तो 11 है तो काफी कुछ करना पड़ेगा उसके लिए तो तो अभी तो मैं उसे hire नहीं कर पाँगा मेरे को यहाँ पर fill करनी पड़ेगी तो मैं ही fill कर देता हूँ यहाँ लगते है मेरे को fridge भी एक और मंगवाना पड़ेगा यहाँ पर देख सकतो यह भी fill हो चुके है मैं selfs नहीं जादा मंगवा रहा हूँ लेकिन fridge मैं सिर्फ एक ही मंगवाया यह तो आज का दिन भी complete हो चुका है तो अभी क्या है कि यह check out कर रहा है तो मेरे को उतना काम नहीं है बस मैं आराम से सामान order कर सकता हूँ और fill कर सकता हूँ तो फिलाल तो next day को start करते है day 15 भी complete हो चुका है वैसे अभी भी क्या है ने कुछ customers जो satisfy नहीं हो रहे शायद मेरे इसाब सेना मैंने price जादा रख दिया होगा फिलाल तो slice spread का जो price है वो गिर चुकी है तो यहाँ पर मेरे को price change करना पड़ेगा फिलाल मैं एक काम करता हूँ 4 dollars रख देता हूँ I think X का price जादा है ऐसे बोल रहे थे यार ने तो मैं market price से भी कम रखना चाहूँ तो वो भी कर सकता हूँ फिर आमें जादा पैसे नहीं मिलेंगे यह थीक है मैं price को उतना ही रखने वाला हूँ फिलाल तो सबसे बिले तो मैं दुकान को open कर देता हूँ अभी भी यहाँ पर कुछ boxes है तो यहाँ पर मैं fill कर देता हूँ ऐसे मैंने fridge को पूरा water bottle से और milk से ही भर दिया है तो सबसे पहले मिले को एक fridge को order करना पड़ेगा बड़ी वाली fridge को order कर देता हूँ एक ही बार में फिर दिक्केत ही नहीं होगा तो बड़िया नहीं लगेगा यह इस shelf को मैं यहाँ पर रख देता हूँ तो अभी इस fridge को भी मैं यहाँ पर रख देता हूँ तो अभी काफी बड़िया लग रही है यह देख सकतो अपने दुकान में काफी अच्छे से customers आ रहे और बहुत सारे सामान भी ले रहे तो यह काफी अच्छी बात है तो लाल तो lights को on कर देते है वैसे भी हमको bill बरने की ज़रूद नहीं है तो अभी भी यह shelf भी खाली हो चुकी है यह shelf भी खाली है तो मैं चाहूँ तो और भी सामान को order कर सकता हूँ एक काम करते हैं थोड़ी तेर कर देता हूँ थोड़ी सा sales हो जाएंगे ना तो पैसे आ जाएंगे फिर मैं order कर दूँगा वासे क्या है जितना देर में यहाँ पर लगा रहे हो ना उतना देर में sale भी हो जा रहे तो उसी के वैज़े से मैं जितना भी order कर रहा हूँ वो बहुत ही जल्दी complete भी हो जा रही है ओके तो धीरे धीरे अपना जो store का level है वो भी increase हो रही है 12 हो चीकी है बस इसी तरीके से मेरे को 15 करना है फिर उसके बाद I think मेरे को ये भी खरीदनी पड़ेगी तब चाकर मैं उस employee को hire कर सकता हूँ अरे यार water bottle जो है ज़्यादा expensive price में ना I think रख दिया तो कि market price तो सिर्फ 2 dollar का है और मैंने तो यहाँ पर 3 dollar रख दिया I think मैं चलो ठीक है एक काम करता हूँ 2 dollar रख दियता हूँ X भी ज़्यादा price है ऐसा ही भोल रही है मेरे इस अब से क्या है कि मैं market price चाहे तो रख सकता हूँ या फिर और थोड़ा से price को कम कर सकता हूँ चलो ठीक है यहाँ पर मैं और थोड़ा से कम कर देता हूँ 3 dollar रख देता हूँ तब क्या की sales हो जाएंगे अच्छे से लेकिन हमें थोड़ा सा लुकसान हो जाएगा market price से मेरे इस अब से market price अगर कम है न तो ज़्यादा purchase करेंगे फिर हमें लुकसान नहीं होगा I think ओके मेरे इस अब से अभी मेरे को चीज़े भी order कर लेने चाहिए तो मैं ये order कर देता हूँ सब मैंने यहाँ पर एक एक order कर दिया तो जल्दी से यहाँ पर fill कर देता हूँ काफी सारे सामाना जल्दी जल्दी खतम हो रहा है यहाँ पर देख सकता हो अभी क्या है कि ज़्यादा सामान ये लोग ले रहे तो आज का दिन भी almost complete हो चुका है फिर एक चोटा सा दिक्कत हो रहा है यहाँ पर क्या है कि line ज़्यादा नहीं हो रही है तो ज़्यादा customers आ रहे हैं तो यहाँ पर wait करनी पड़ रही है तो मैं एक काम करता हूँ अपने computer को निकालते हैं फिलाल मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ और इसको ना मैं इस तरफ कर देता हूँ हाँ एकदम इस कोने पर लगा देता हूँ चलो अभी काफी बढ़िया है तो यहाँ पर customers आएंगे I think यहाँ से आएंगे अच्छे यहाँ से आएंगे I think थोड़ा सा मेरे को यहाँ पर space रखनी पड़ेगे मैंने तो कुछ जादे कोने पर रखा दिया हाँ मेरे सबसे इतना काफी है यहाँ पर वो लोग चल भी सकते हैं तो यहाँ पर check भी हो जाएगा तो अभी क्या है कि इस shelf को मैं एक काम करता हूँ तो फिलाल इस shelf को कहाँ पर रखो थोड़ा सा congested हो गया है मैंने कुछ जादे order कर दिया I think इस computer को मैं यहाँ पर रख देता हूँ एकदम इस के पीछे इस door के पीछे लगा देता हूँ और इस shelf को मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ यहाँ पर नहीं लगा सकता हूँ I think मैंने कुछ जादे इस shelf से order कर दिया है तो अभी score रखने का place तो नहीं हो रही है कहाँ पर लगा हूँ फिलाल मैं एक काम करता हूँ तो मैं एक बर चेक कर लेता हूँ काफी इंग्रीज हुआ तो मैं यहाँ पर 4 डॉलर कर देता हूँ सबसे पहले दुकान को open करो वैसे भी यह shelf खा ली ही है जादे कुछ सामान भी नहीं है इसमें मैं एक काम करता हूँ इसे यहाँ पर लगाने की कोशिश करता हूँ फोड़ा सा इस तरीके से ताकि मैं इसको यहाँ पर लगा सकूँ हाँ चलो अभी काफी बड़िया तरीके से सेट हो चुका है वैसे धीरे धीरे अपने दुकान को बे मेरे को बड़ा बनाना पड़ेगा तब जाकर यह shelves को मैं रख पाऊंगा तो फिलाल अभी तक कोई customer तो नहीं आया वैसे यहार में एक बार चेक करता हूँ अगर मेरे को अपने market का size अगर increase करना है section 3 में purchase कर सकता हूँ $750 में जादा तो नहीं है इसे मैं purchase कर सकता हूँ और अपने store levels भी काफी अच्छे से है तो मैं इसे purchase कर सकता हूँ बस कुछी पैसों की ज़रूरत है और साथ में ना मेरे को storage भी buy करना पड़ेगा जिसका price $800 है यह भी मेरे को purchase करना पड़ेगा तो फिलाल तो customers काफी अच्छे से आ रहे तो इन चीज़ों को मेरे को दो बार order करनी चाहिए वैसे आज कुछ चीज़ों का price भी गिर चुकी है तो वो भी मेरे को एक बार check करना है peanut butter का price गिर गिया floor का price गिर गिया और साथ में sugar का भी price गिर गिया फिलाल तो मैं इनको purchase कर लेता हूँ तो एक बार check करना पड़ेगा अगर इनका price ज़्यादा है क्या है तो कि 5$ है मैंने 6$ लगाया peanut butter का भी price काफी ज़्यादा गिर चुका है नहीं तो ये sale नहीं हो जाएंगे तो मैं price को कम कर देता हूँ तो कि अभी भी ये चीज expensive बोल्ड रहा है कितना ज़्यादा ज़्यादा expensive तो है ये फिर भी ये लोग expensive बोल्ड रहे वैसे floor का भी price तोड़ा सा गिर चुका है तो यहाँ पर मेरे कुछ चेक करना पड़ेगा ज़्यादा तो price नहीं गिरा चलो ठीक है फिलाल तो अपना order तो आ चुका है तो मैं जल्दी से याँ पर सामान फिल कर देता हूँ ये लोग तो चीज काफी ज़्यादा महेंगा करकर बोल्ड रहे है उतना ज़्यादा तो महेंगा मैंने रखा ही नहीं तो फिलाल जितने भी सामान को मैंने order किया यहाँ पर मैंने फिल कर दिया तो अभी अपने दुकान काफी बढ़िया लग रहे है लेकिन यार ये लोग चीज का प्रैस ज़्यादा ऐसा बोल रहे है ये चार डॉलर का है मैंने पांच डॉलर लगा है था वैसे क्या है कि मैं ज़्यादा तर रौंड फिकर लगा रहो ना दूध का भी एक काम करते हूं जो चीजने नहीं ले रहे है ज़्यादा प्रैस बोल रही तो उनका प्रैस में कम कर देता हूं ऐसे खार स्टाफ का चला गया ठीक है अगले दिन को स्टार्ट करते वाटर बाटल का प्राइस गिर चुका है तो मैं एक बद चेक कर लेता हूं मेरे सबसे जादा तो नहीं गिरा तो मैं इसको उतना ही रखता हूं और शौप को भी ओपन कर देते हैं तो फिलाल तो अपने दुकान में काफी अच्छे से सामान तो है तो ये बहुत अच्छी बात है मैं एक काम करता हूं मैं और ग्रोथ में जाकर ये 750 डॉलर्स अच्छा पूरे पैसे नहीं है मेरे को और पैसे लगेंगे वैसे एक बर मैं बिल्स शेक कर लेता हूं ओ भाई सा बहुत सारे बिल्स है फिलर मैं को पे कर देता हूं यार काफी सारे पैसे यहां पर जा रहे यार यह देखो उतने सारे पैसे थे अभी 500 डॉलर पर मैं आ गया हूं बिल्स ना कुछ जादा ही हो रहे हैं अभी क्या है कि मिरे को उतना जादा करने की जरूत नहीं है जैसे यहां पर सामान कम हो रहे हैं तो मिरे सकते तो काफी बढ़िया होगा तब क्या है कि अपने ळूपY बार बहूंगे अमीरो वाल वाली कस्ट्मर सायंगे तो और भी बढ़िया है वह लोग यहादा दाम नहीं देख्ते चीजें ले लेते यहाँ पर तो एक CD भी है इसके उपर मैं चड़ भी सकता हूँ और भाई सब यह तो काफी बढ़िया है एक काम करता हूँ मैं खुद ही इन लोगों को बोल देता हूँ तो देखो सर जी यहाँ पर न एक काफी अच्छे से grocery store है सौरी सूपर मार्केट है उस सौपर मार्केट का नाम है माईनी तो आप जाकर आपको जो भी सामान चाहिए न एकदम अराम से purchase करना वैसे चाहिए तो सब कुछ ले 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 न मेरे को तो आप काफी अमीरे वाली बंदे लग रहे है मैं काम करता हूँ आपको दुकान पर लेकर चलता हूँ पर चीज कर लेते हैं तो अभी तो मैंने स्टोरेज को परचीज कर लिया और इसके बाद भी विल्कूल भी नहीं है उससे पहले तो मेरे को यहां पर अपग्रेड करनी पड़ेगी वैसे मिरको एक रैक्स भी और करना मैं एक बर प्राइस चेक कर लेता हूं, यहाँ पर कितना है रैक, स्माल रैक 200 डॉलर का मिल जाएगा, और जो टॉल रैक है 250 डॉलर, जादा महेंगा नहीं है, तो बस अभी मेरे को ये चीज़ ओर्डर करनी है, तो मैं एक काम करता हूं, ये भी ओर्डर कर देता हूं, अभी बस मेरे को 15 लेवर करनी पड़ेगी, यार सबसे पहले लाइट साउन कर देते हैं, काफी अंदेरा हो चुका है, तो एक बार मैं स्टोरेज देख लेता हूं, ओके, तो स्टोरेज मेरे को अभी मिल चुका है, जैसे कि तुम लोग देख पर हैं, वैसे यहाँ पर सुच है, लेकिन लाइट नहीं है, अल्रड़ी मैंने एक लाइट को यहाँ पर ओर्डर किया, तो यह यहाँ पर लगा देता हूं, चलो लाइट तो लग चुका है, तो अभी सुच को अउन करते हैं, लाइट भी जल रही है, मैंने यहाँ पर रैक को भी ओर्डर कर दिया, तो यह ना, यहाँ पर मैं प्लेस कर देता हूं, एक दम बढ़िया तरीके से, तो अभी अपने स्टोर लेवल जैसे पंदरा हो जाएगा ना, चलो, आइटिंक इतना काफी है, वाइट शुगर का पौडर भी जादे एक्समें से बोल रहा है यार, फिर ठीक है, वैसे कुछ जादे प्रेस मैंने रख दिया है, तो मेरे सबसे इतना काफी है, ओके चलो, डे 18 भी कंप्लीट हो चुकी है, यार, आज तो प्रॉफिट से जादे तो लुकसान हो गया है, आइटिंक मैंने वो स्टोरेज खरीदा ना, इसलिए लुकसान हो गया होगा, तो दिक है, नेक्स्ट टे को स्टार्ट करते है, आज तो टी प्रेस इंक्रीज हो चुकी है, मेरे सबसे जादा ही मेरे रख दिया है, और साथ में यहाँ पर फ्लॉर का प्राइस भी गिर चुका है, तो मैं इसको भी कम कर देता हूँ, ये वैसे फ्लॉर खतम हो गया, हाँ ये दिको फ्लॉर खतम हो गया, मेरेको और आउड़र करनी पड़ेगी, तो फिलाल तो मेरे पास जादा पैसे तो नहीं है तो मैं एक काम करता हूँ, इसे ही जादा और कर देता हूँ और एक बर चेक करते हैं मेरे पास और क्या है आइ तिंग ये भी कम हो चुका है, ये क्या है वैसे ये पास्ता है पास्ता भी कम हो चुका है आँ पास्ता है पास्ता कम नहीं है I think में इनको फ्लोर ही चाहिए होगा और बाकि सारे चीज़ आइ तिंक मेरे पास है तो मैं फ्लोर यहाँ पर पर्चेस कर लेता हूँ चलो काफी बढ़िया है जल्दी से यहाँ पर प्लेस कर देते है यहाँ पर ना दुकान को मेरे को उपन करना पड़ रहा है हर दिन दुकान बंद क्यों हो जाता है चलो यहाँ पर मैंने तीनों बॉक्स को प्लेस भी कर दिया तो अभी यहाँ पर करिस्टमर्स को हर एक चीज यहाँ पर मिल जाएगा तो काफी बढ़िया है ऐसे मेरे सबसे यह वाली पास्ता भी कम हो गया यहाँ पर देख सकते हो सिर्फ चार पॉक्से सी है और यह काफी जादा सेल भी हो रहे तो आइटिंग मेरे को यह ओर्डर करने पड़ेंगे मैं एक काम करता हूँ यह भी तीन ओर्डर कर रही देता हूँ यह देखो बहुत जल्दी सेल्स हो रहे अच्छा हुआ मैंने ओर्डर कर दिया मेरे सबसे ने यह लोग ज़्यादा पास्ता खाते होंगे तो फिलाल गाइस जैसे कि तुम लोग देख पार हो यहाँ पर लाइन लग चुकी है और यहाँ पर कुछ लोग चेकोट के लिए इंतजार भी कर रहे इतना ज़ादा लाइन हो चुकी है मेरे सबसे यहाँ पर मेरे को यह को और यह से वाला रखना पड़ेगा चुमकि अभी क्या है कि कस्टमस काफी ज़ादा इंक्रीज हो चुकी है आई थिंग मैं यह खरीज सकता हूँ तो फिलाल यह जो है ना पर्चेस कर लेता हूँ सामान कुछ मेरे को और करना है आई थिंग मैं फरनीचर में हाँ यह देखो यह चेकोट मैं खरीज सकता हूँ और यहाँ पर मैंने देखा है कि सेल्फ चेकोट काउंटर भी है लेकिन यह कुछ जादा ही महंगा है 900 डॉलर का है इसा भी खरीद कर देखेंगे फिलल तो मैं एक चाहूँ तो 500 डॉलर का चेकोट काउंटर खरीज सकता हूँ यहाँ पर तो बहुत जादा लाइन बढ़ चुकी है मेरे सबसे यह इतना टाइम क्यों लगा रहा है यह धीरे धीरे कर रहा है क्या तो अभी तो अपने सामान तो आ चुका है मैं एक काम करता हूँ कम से कम यहाँ पर फिल कर देता हूँ डे 19 भी कम्पलीट हो चुका है तो अभी नेक्स डे को स्टार्ट करते है काफी का प्रैस थोड़ी से इंक्रीज हो चुकी है एक बार मैं चुक करता हूँ हाँ काफी जदा इंक्रीज होई है तो फिलाल मैं एक कम करता हूँ 11 डॉलर कर देता हूँ तो अभी काफी बढ़िया है और अपने दुकान को भी उपन कर देता हूँ और भी सामान यहाँ पर फिल करना बाकी है तो मैं जली से यहाँ पर फिल कर देता हूँ तो गाइस अभी ना मेरे को अपने मार्केट को थोड़ सा इंक्रीज करनी पड़ेगी एक बार मैं यहाँ पर मैंनेजमेंट में चलता हूँ ग्रोथ में चलते है 750 डॉलर शाइए इसके लिए तो अभी फिलाल तो मेरे पास उतने पैसे नहीं है और भाई साब एक लाख सिक्स्टी तॉजन्ड है क्या यह भाई साब कितने जीरो से यार इसे फर्चेस करना तो बहुत जादा एक्स्पेंस हुए वैसे 100 days में तो हम यहां तक पहुँची जाएंगे जितना मेरे को लगता है वैसे यहां पर बहुत सारी सेक्शन्स है लगब कितना 23 sessions तक है और यहां पर hiring के लिए भी मैं काफी सारे लोगों को कर सकता हूँ storage भी मैं बहुत ज़्यादा खरी सकता हूँ bills अभी सबसे पहले भरने पड़ेंगे तो मैं इने भर देता हूँ bills का कुछ ज़्यादा ही पैसे जा रहे और मैं अगले product का license तो purchase कर सकता हूँ फिलल सबसे पहले ना ये खरीते है बाद में मैं अगली product का license करी दूँगा बस अभी मेरे को एक और store level increase करनी पड़ेगी तब मैं यहाँ पर free stocker भी रख सकता हूँ बस मेरे को सामान order करना है वो यहाँ पर आ जाएंगे और बागी वो feel कर देगा तब तो काफी बढ़िया रहेगा तो guys अभी मेरे पर 750 dollars हो चुके है तो मैं इसे purchase कर लेता हूँ अगले वाले purchase करने के लिए 1300 dollars शाए कुछ जादे expensive है I think यह वाले जो space है वो increase हो गया होगा तो मैं एक पर चिक करता हूँ हाँ यहाँ पर जो space है वो increase हो गया तो अभी मैं अपने racks को थोड़ा से पीचे कर देता हूँ हाँ यहाँ पर दो तो नहीं होंगे उतना तो increase नहीं हुआ तो मैं ऐसा रख देता हूँ यार यहाँ पर ना अलग color आ गया यार तो वह पस मेरे को यहाँ पर color करनी पड़ेगी वो मैं देख लूँगा अभी इस shelf को निकालते है यहाँ पर रख देता हूँ चलो अभी काफी बढ़िया लग रही है वैसे मैं चाहूँ तो यहाँ पर भी एक और self लगा सकता हूँ नहीं तो इसे move कर देता है इस तरीकी से लगाते है ना एक जब ऐसे जाएंगे यहाँ पर भी shelves रहेंगे यहाँ पर भी रहेगा चाहे तो यहाँ पर एक और लगा सकता हूँ वैसे उससे भी पहले मेरे को यहाँ पर एक light चाहिए होगा वो मेरे को देखना है फिलाल तो आज का दिन खतम हो चुकी है लेकिन यहाँ पर काफी सरे customers है तो इनका check out होनी के बाद day को complete करते है वैसे अभी क्या है कि 9 बस गया ना तो मैं order करना भी चाहूँ तो नहीं कर सकता हूँ देखो यहाँ पर 9 पीम पे close हो जाती है तो कल सुबे तक मिरे को इंतजार करनी पड़ेगी तो अभी अपने दुकान भी काफी बढ़िया लग रहा है एकदम selfs काफी अच्छे से लगे है चलो अभी day को end कर देते 20 days complete हो चुके है अगली दिन को start कर देते है सुगर powder का price गिर चुका है और rice बासमदी का price increase हो चुका है एक पर सुगर का price देख लेता हूँ I think मिरे को यहाँ पर सुगर का price कम करनी पड़ेगी मैं काम करता हूँ 4.5 कर देता हूँ अभी ठीक है फिलाल यार मैं दुकान open करना बार बार भूल जाता हूँ वैसे यहाँ पर मिरे को color करना अपने बस थोड़ी बद color बची है तो मैं यहाँ पर यह वाली color कर देता हूँ चलो यहाँ पर color हो चुकी है और मिरे को color buy करना पड़ेगा फिलाल इसको डेस्टमिन मैं fake देता हूँ मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर रख देता हूँ यहाँ पर बढ़िया लगेंगे वैसे अभी क्या है कि काफी सारे जो सामान है वो भी sale हो चुके मिरे को भी order करने है तो मैं एक काम करता हूँ सब कुछ एक एक यहाँ पर लगा देता हूँ कि यहाँ पर जादा पैसे होंगे फिलाल मेरे को और थोड़े से पैसे चाहिए मैं थोड़े देर इंतजार कर देता हूँ वैसे भी I think salt का ज़रूत है यहाँ पर salt अच्छे कासा है और अंडे भी मेरे पास है चीज भी है मिल्क भी है वाडर बॉटल्स भी है I think freeze का जो भी सामान है वो तो नहीं चाहिए होंगे वैसे कुछ कुछ चीज है तो मेरे पास पहले साहिए फिलाल मैं और तो कर ही देता हूँ वैसे यार मेरे को लगते है एक और काउंटर खरीदना पड़ेगा यहाँ पर देख सकते हूँ कितने सारे कस्टमर्स आ रहे और यह चेकोट फुल है करकर बोल्ड भी रहा है तो मैं एक काम करता हूँ एक और खरीदी लेता हूँ फरनीचर में चलते हैं यह 500 वाला मैं खरीद लेता हूँ और साथ में मेरे को लाइट्स भी चाहिए होंगे एक लाइट बे मैं और कर देता हूँ और बाई साब 9 बज गया तो अभी मैं और नहीं कर पाऊंगा सबसे पहले दुकान को बंद कर देता हूँ ने तो और लोग आ जाएंगे खिलाल इनका चेकोट होने देते हैं थोड़ी देर में हो जाएगा चलो फाइनली इसने सब को चेकोट कर दिया है तो day 21 भी complete हो चुकी है चलो next day को start करते आज का तो काफी सारे products का price नीचे गिर गया मेरे को ये सब को एक बर चेक करनी पड़ेगी सबसे पहले तो दुकान को open करो और जो सामान मेरे को order करना है ना वो मैं जल्दी से order कर देता हूँ काफी सारे पैसे भी चले गए तो अभी सबसे पहले तो light यहाँ पर मैं रग देता हूँ और light को on भी कर देता हूँ अगर मेरे को यहाँ पर एक और लगाना है तो इस computer को मेरे को निकालनी पड़ेगी एक काम करता हूँ यह वाली shelf को निकाल देता हूँ और इसको यहाँ पर रग देते हैं तो अभी काफी बढ़िया है तो अभी यहाँ पर दो shelf हो जाएंगे चलो तो अभी इस computer को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ इस check out को न यहाँ पर लगा दूँगा तो एकदम बढ़िया रहेगा तो काफी बढ़िया है तो अभी दो check out है वैसे अभी के लिए न मैं इसे बंद करके रख देता हूँ यहाँ पर अगर ज़्यादा customers होंगे तब इसे open करूँगा वैसे यार धीरे धीर अपने दुकान को और भी increase करनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा space हो चीगी है वैसे अभी shelves भी fill होना बाकी है मेरे को और भी सामान order करना है लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी देर बस इंतजार करना चाहता हूँ जैसे अपने store का level 15 हो जाएगा न तो मैं एक और employee को यहाँ पर रख सकता हूँ वो सामान fill करता रहेगा तब क्या है कि मेरे को करने की ज़रूद नहीं है यार मेरे सबसे मेरे को सामान order करना ही पड़ेगा यार अभी भी चीज expensive है थोड़े बहुत तो expensive है I think इनका price अभी drop हो गया होगा तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर change कर देता हूँ चलो अभी ठीक है अभी क्या है कि सामान काफी ज़्यादा sale हो चुचके उके चलो अपना तो 15 levels हो चुका है तो यह काफी बढ़िया है तो अभी जिल्दी से मैं management में जाकर hiring पे ना इसे hire कर लेता हूँ तो अभी अपने दुकान में दो-दो employees हो चुके है और यहाँ पर देख सकतो यह काफी अच्छे से भर भी रहा है तो अभी बस मेरे को सामान order करना है और बाकी यह काम कर देगा लेकिन क्या है कि यह उतना जादा fast नहीं है बहुती slow जाता यह देखो लेकिन कम से कम भर तो देता है और यहाँ पर check out के लिए भी एक आच चुका है अगर जादा customers हो जाएंगे तो मैं यह वाला check out को भी open कर देता हूँ तो आज का दिन भी खतम हो चुकी है day 22 खतम हो चुकी है यहाँ पर देख सकतो अभी भी कुछ customers जो है not satisfied है I think जो products है न वो अभी भी expensive है ठीक है मैं अगले दिन को start कर देता हूँ मेरे सबसे क्या आनक अभी-कभी products का price नीचे और उपर होते रहते है अभी देख सकतो यह floor का price थोड़ा सा increase हो चुकी है और कुछ-कुछ price तो मैं यहाँ पर कम भी रख रहा हूँ तो उसके वाज़े से अपना मुनाफ़ा भी कम हो रही है यह देखो यह floor का price फिलाल तो बढ़ गी है तो मैं एक कम करता हूँ 6 कर देता हूँ market price से थोड़ा साइज जादा है kellox मैंने कोछ जादा ही रख दिया क्या मेरे को इसका price कम करनी पड़ेगी $7 कर देता हूँ salt का price भी ठीक ही है वैसे price ना vary करता रहता है तो उसी के वाज़े से दिक्कदोरे फिलाल तो दुकान को open कर देते है यार अभी ना मेरे को stock को भी purchase करना पड़ेगा यहाँ पर देख सकते हो अपने दुकान में अभी भी बहुत सारे सामान में fill कर सकता हूँ तो सबसे पहले यह सारे सामान में order कर देता हूँ चलो मैंने order कर दिया वैसे भी मेरे को fill करने की जरूत नहीं है यह fill कर देगा यार चलो आगे order हाँ छोड़ा सा lazy है यार ये ना बहुत देर लगा रहा है मैंने बहुत पहले order किया था अभी भी ये सामान लगाता ही जा रहा मेरे सबसे ये जितना देर में लगा रहा है न उतना देर में ये सारे लोग लेकर चले जा रहा है I think peanut butter का जो price है वो जादा लगा दिया एक बर मेरे को चिक करना पड़ेगा हाँ यार मैंने तो कुछ जादा ही लगा दिया फिर मैं एक काम करता हूँ अभी भी I think ये लोग नहीं लेंगे इनका ना कुछ जादे नाटक चल रहे यार ओके फिलल मैं चार तो करने पर हम पताने I think उससे जादा कम नहीं कर सकता हूँ फिर ठीक है पांच डॉलर मैं यहाँ पर रख देता हूँ यार यहाँ पर देख सकता हूँ चेकोट के लिए भी बहुत सारे लग हो चुके चेकोट भी फिल हो चुका है तो इसका मतलब मेरे को इसे ओपन करना पड़ेगा चलो अभी मैं चेकोट को ओपन कर देता हूँ भाई साब या 100 डॉलर्स दिया रहा और उपर से सिर्फ दो चीज़े लिया था तो अभी इसको बंद कर देता हूँ कस्टमर्स तो चले गए और लाइट से यहाँ पर आउन कर देता हूँ अंद्रब फ़ोगेज, मेरे सबसे चीज यहाँ पर खंअ हो चीक है मेरे को और भी यहाँ पर ओडर करना है यहाँ अभी ना मैं सूच रहा हूँ अगले प्रॉड़क्ट का लाइसन्स खरीद लेता हूँ एक बार देखते हैं यह तो सारे fridge का सामानी है तो यहाँ पर मैं order कर देता हूँ I think अभी मेरे को fridge भी एक और चाहिए होगा फिलाल तो अभी उतने पैसे नहीं है अभी यहाँ पर इसको रखना पड़ेगा यह तो बहुत time लगा देगा मैं भी इसका मदद कर देता हूँ यहाँ पर ना कभी कभी चेकोड भी मेरे को करना पड़ रहा है और यहाँ पर यह फिलिंग भी मेरे को करना पड़ रही है मेरे को लगा अभी करने की जोरो नहीं है अपना ही दुकान है काम तो करना ही पड़ेगा यहाँ मैंने इनका price सेट ने किया 3 डॉलर रख देता हूं और सोडा के पे almost 2 डॉलर है इसका भी 3 डॉलर कर देते हैं और ये जब सोडा का भी 3 डॉलर कर देता हूं इसको भी 3 डॉलर ये 12 डॉलर कर देता हूं एकदम round figure है मैं इसको 2.5 कर देता हूं चलो अभी मैंने सब का प्राइस यहां पर सेट कर दिया ओके यार इतना जल्दी इसने सब कुछ रख दिया अरे यार रखा नहीं इसने यहां पर रखा था यार ये क्या है I think fridge fill हो गया क्या नहीं तो फिर तो fill क्यों नहीं किया ये ठीक है मैं फिल कर देता हूँ यार ये फिल नहीं कर रहा है यार यहां पर जाकर रख दिया था तो अभी मेरे को सामान भी order करना पड़ेगा और देख सकतों यहां पर काफी ज़्यादा sales हो चिक है फिर इस तो काफी अच्छे सा भर गया चलो अभी इनका भी चेकोट हो चिक है तो अगले दिन को स्टार्ट करते है नेक्स्ट इस स्टार्ट हो चिक है ये water bottles का जो price है वो increase हो चिक है दो डॉलर का हो गया तो मैं भी एक काम करता हूँ 2 कर देता हूँ इसे चलो एकदम market price ही रख देता हूँ वैसे दुकन को open करते है मेरे सबसे मेरे को और भी चीज़ है यहाँ पर order करने है तो फिलाल तो जादा वैसे हो रहे है इतने पैसे तो मेरे पास नहीं है तो थोड़ी देर मेरे को इंतजार करना पड़ेगा नहीं तो एक काम करते है जितना है न उतना order कर देता हो न महेंगे को निकाल देता हो यहाँ पर ओके तो I think इतना काफी है इतना में order कर देता हूँ और ये fill भी करता रहेगा तो काफी बढ़िया है मेरे को भी ज्यादा सामान एकी बार में order नहीं करनी चाहिए नहीं तो क्या है कि यह काफी देर लगा देगा fill करने में तो अभी तो मैंने बहुँआ सारे सामान यहां पर order कर दिया है तो यह काम करता हूँ, यह fill करेगा तो बहुँआ देर लगाएगा तो मैं भी इसका मदद कर देता हूँ इरे सबसे ना म self को मेरे को निकालना पड़ेगा इसको निकाल कर मैं यहां पर रख देता हूं अभी देखते फ्रीज कितने में हमें मिलेगा 200 डॉलर साइटिंग लगेंगे यह बड़ा वाला फ्रीज ले ले लेते हैं यह सबसे ज़्यादा बेटर होगा थोड़े से और पैसे मेरे को यह तो यह ही रहा है थोड़े बदकस्तमर आ जाएंगे तो मैं फ्रीज करी सकता हैं यहां पर देख सकते हो कितने सारे बॉक्स मैं यहां पर रख दिया है क्यूंकि यहां पर सारे प्रीज फिल हो चुके हैं तो आई थि combin roce सकता हूँ चलो इसे मैंने order भी कर दिया है तो अभी इसको कहां पर रखो फिलाल एक काम करता हूँ यहाँ पर रख देता हूँ जिल्दी से यहाँ पर feel कर देते हैं अभी freeze का काफी अच्छे से short हो चिका है सारे सामान यहाँ पर रख सकते हैं self भी थोड़े बहुत feel हो चिके यहाँ इतने सारे क्यों order कर दिया यह सेल नहीं हो रहे क्या शायद यह काफी टाइम से यहाँ पर प्राइस तो मैंने जादा नहीं लगाया ना और प्राइस तो उल्टा मैंने कम ही लगाया था यार फिर भी sale नहीं हो रहे पता नहीं क्यों यहाँ पर check out के लिए तो बहुत सारे लोग आ चुके मेरे सबसे यह कर लेगा यहाँ पर इतने सारे boxes क्यों रखा है इसे फिल करनी चाहिए ना इसे यह देखो यहाँ पर इस तो थोड़ी बहुत खाली तो हो चुका है यहाँ पर यह फिल कर सकता है यार यह करता ही नहीं है यार लगता अभी जा रहा है करने के लिए फिर वैसे मेरे को एक टैबलेट खरीदना है मैं एक बड़ चिक कर लेता हूँ यहाँ पर furniture में शायद मेरे को मिल जाएगा वैसे यहाँ पर तो मेरे को यह टैबलेट नहीं दिखाई दे रहा पता नहीं कहां पर मिलेगा हाँ यह देखो tools में है चलो इसे मैं purchase कर लेता तो अब ही क्या है कि मैं यहाँ से ही अगर कोई भी सामान खतम होता है तो मैं order कर सकता हूँ I think यह जो खतम हो गया इससे मैं order करने के लिए रख देता हूँ और I think water bottles थोड़े से खतम हो गया क्या नए नहीं यहाँ पर है मेरे सबसे यहाँ पर तो सारे चीज़े अच्छे का यहाँ से ही है शुगर भी है शुगर यहाँ पर है तो शुगर का भी ज़रूत नहीं यह दिको बहुत सारा शुगर है चलो मैंने directly यहाँ साही purchase कर लिया और यह आ भी चुका है तो थोड़ी दिर में यह रख देगा फिलल तो मैं काम करता हूँ light को on कर देता हूँ I think check out के यह open करना पड़ेगा इससे मैं open कर देता हूँ हाँ बहुत सारे लोग आ गया रिचे कोट के लिए अरे यार 100 डॉलर्स दे रहे यार यह लोग तो इनको तो पूरा चेंज देने में अपने सारे पैसे खतम हो जाएंगे तो अभी डे को खतम हो चीकी है डे 25 भी अगले दिन को स्टार्ट करते है यार मेरे सबसे मेरे को कुछ बिल्स भी यहाँ पर पे करने में ध्यान ही नहीं दिया I think एक कुछ जादे बढ़िया खेर देके मैं यहाँ पर भर देता हूं सारे डॉलर्स तो यहाँ पर ही खतम हो रहे और उपर से मैं इन दोनों को हाईर कर लिआ ना तो इनको भी मेरे को daily pay भी करना पढ़्या या pretended sales ना दीरे धीरwiek ऐस's लग रहाwości ही तोड़ा सां कम्हों गया या फिर हमरा profit कम्होंगे ऐसा मेरे को लग रही है फिर वैसे अभी भी कुछ चीज़े मेरे सबसे नहीं है मेरे को सारी चीज़े ओर्डर करने है सबसे फिले तो दुकान को ओपिन कर देते हैं कौन सा चीज़ नहीं है वो पता नहीं चल रही है अब वो ही दिक्कत हो रही है फिलार मैं एक बट चेक कर लेता हूँ मेरे सबसे सारी चीजी काफी अच्छे सही है फिलार मैं थोड़ी दिर इंतजर करता हूँ सब तक थोड़ी बट पैसे भी आ जाएंगे और सामर मैं आउडर कर सकता हूँ यार लेकर यहां पर यहां पर फूर इसमें रख रखा रहा यार apologize सारे सामान् sadece पता नே फिल क्युक्त करना रहा हूँ यहाँ पर देख सकते हो थोड़ी बता स्पेस तो है फिल करनी चाहिए इसे तो शायद यह भी मेरे को भी करना पड़ेगा भी तो मेरे इस सबसे यहाँ पर चिकोट के लिए तो कोछ जाद ही लोग आ गये तो यहाँ पर यह देखो कितने सारे लोग आ गये याँ चिकोट के लिए तो मैं इनका चिकोट जल्दी से कर देता हूं वैसे sales तो काफी अच्छे से हो रहे है ये लोग तो बहुत सारे सामन लेकर जा रहे तो अभी तो में रुपस काफी सारे पैसे भी हो चुके तो मैं एक काम करता हूँ इस सारे प्रोडक्स ना एक और बाई कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर काफी सारे कस्टमर्स आ रहे उनको जो चीजे चाहिए तो वो नहीं मिल रहे ओके कितने होंगे अरे यार अभी मैं ओर्डर भी नहीं कर पाऊंगा फिर फिलाल ठीक है तोड़े बहुत कस्टमर्स है इनको जाने देते हैं चलो बढ़िया यहाँ पर आकरी कस्टमर्स भी जा चुका है डे 26 पर यहाँ पर खतम हो गया तो अभी अगले दिन का स्टार्ट करते है पिसे सबसे पहले मैं अपने दुकान को उपन कर देता हूँ और इन सामान को ना मैं ओर्डर कर देता हूँ फिलाल तो मेरे पास काफी अच्छे से पैसे है वैसे मेरे को और भी यह वाले चीज़े ओर्डर कर लेनी चाहिए यह क्या है कि थोड़े से कम मिलते है चलो इन्हें मैं वापस ओर्डर कर देता हूँ तो बाकी तो वो फिल करते रहेगा यहाँ पर बहुत सारे शल्फ भी खाली हो चिक है हाँ काफी सारे खाली हो गया तो इसको फिल करने पड़ेगा तो मेरे पास एक कम करता हूँ मेरे पास और भी थोड़े बबद पैसे है तो मैं एक काम करता है जितने भी है सब कुछ यहाँ पर मैं ओर्डर कर देता हूँ तो customers तो अभी काफी अच्छे से हार है बस मेरे को जो सामन है वो fill करते रहना पड़ेगा तो अभी मैं इन सामन को भी order कर देता हूँ काफी सारे सामन मैंने यहाँ पर मंगवा दिया बस यहाँ पर fill करना ही बाकी रह गया यह fill करेगा तो बहुत time लगाएगा मैं भी इसका मदद कर देता हूँ यह जितने देर में यह एक रख रहा है न उतना देर में मैं यहाँ पर दो रख दे रहा हूँ यह इसको क्या हो गया यहाँ पर यह खड़ा क्यों रहा गया यह इसका glitches चलते है क्या यह fill यह नहीं कर रहा है क्या करूं इसका भी मेरे को लगा सिर्फ mortal manager simulator में ही ऐसा होता है अभी तो यहाँ पर भी हो रहा है ऐसे मेरे सबसे sales को जादे अच्छे से हो रहे है यहाँ पर देख सकतो check out भी full हो चुकी है तो मेरे सबसे यहाँ पर थोड़ी देर तक लेकना पड़ेगा एक्स के जो price increase हो आपने शेल्फ भी भरते रहेंगे मेरे सबसे और साथ मेरे को एक और फ्रीज भी लेनी पड़ेगी या फिर मैं यह वाला फ्रीज ले लूँ क्या यह वाला एक single फ्रीज है हाँ यह तो 400 रुपे का यह यह तो बहुत बड़ा फ्रीज है यार एक काम करता हूँ यह वाला purchase कर लेता हूँ I think इतने पैसे मेरे पास नहीं है थोड़े से पैसे ही चाहिए यह सबसे पैसे चाहिए फिलाल ना थोड़े से बस पैसे चाहिए यहाँ पर थोड़े से सेल्स हो जाएंगे तो मेरे को पैसे मिल जाएंगे यह फिर मैं एक काम करता हूँ फ्रीज को ना मैं बाद में ओर्डर कर देता हूँ हाँ अभी मैंने इनको ओर्डर कर दिया यह क्या है कि तब ते कि फिल भी करते रहेगा जब पैसे बन जाएंगे तब मैं फ्रिज ओर्डर कर दूंगा यार मैंने 8 बज़े अपने दुकान को ओपन कर रहा हूँ लेकिन यह आते आते 10 बस जाते यार यार यह ना फिल करते करते बहुत टाइम लगा रहा पता ने कभी कभी ग्लिचेस भी हो रहे यहां पर देख सकतो बहुत ज़्यादा स्पेस भी है मेरे को समझ में नहीं आ रही है फिल क्यों नहीं कर रहा इस केम में भी ग्लिचेस होते है क्या यह देखो अभी भी यहां पर ही खड़ा है और उपर से बोल रहे कि रैक्स फुल हो चुके, पताने मिलेको कुछ समझ भी नहीं आ रहा और यहां पर भी काफी अच्छी से स्पेस है, यह काम करता हूँ इसे मैं निकाल देता हूँ, यह कुछ काम ही नहीं कर रहा है, तो फिलाल तो थोड़े बहुत पैसे बन चुके, तो यहां पर एकदम बढ़िया है, तो अभी यहां पर मेरे सबसे बहुत जादा स्पेस है, तो काफी अच्छी से फिल भी कर सकते है, मेरे इसाबसे अभी मेरे को अपने दुकान को भी बढ़ाना पड़ेगा, तब क्या है कि यहां पर और भी सेल्फ पर मैं खरी सकता हूँ, च वैसे यह बोड़ रहे हैं कि oil थोड़ा से ज्ञादा expensive है क्या नहीं तो उतना जादा भी expensive नहीं है वैसे यार मैं एक बर price यहाँ पर check कर लेता हूँ किसी का कम होँआई वैसे यह काफी ज्यादा कम हो चुका है लेकिन मैंने यहाँ पर ज्यादा price रख दिया तेरा सो रुपिया चाहिए और थोड़े बद पैसे मेरे को चाहिए होंगे फिलाल मेरे सबसे इसका चेकोड में उपन कर देता हूं क्यूंकि काफी सारे लोग आ चुके हैं वैसे मैं जितना जल्दी सामान भर रहा हूं ना यह जल्दी सामान भी सेल हो रही है तो इसकी प्राइस भी उतना ही डबल डबल हो रही है यहां पर देख सकते हूं तो मेरे सबसे आगे हमें खरीदने में बहुत जादा मुश्किल आने वाला है तो फिलाल कितना इंकरीज हो ओक्रिज हो चुका है तो यह काफी अच्छी बात है तो अभी मैं इसको यहां पर रख सकता ह मैं अभी तो बहुत सारे शेल्फ भी यहां पर खरी सकता हूं अभी फिलाल तो यहां पर चेकोट्स तो फुल हो चुकी है तो मैं एक काम करता हूं इसे मैं ओपन कर देता हूं तो फिलाल तो अभी सारे कस्टमर चले गए तो नेक्स डे को स्टार्ट करते है डे 29 भी कंप्लीट हो चुकी है आज तो औरेंज जूस और ब्लैक कॉफी का प्राइस इंक्रीज हो चुकी है तो यहां पर तो यहां पर तो यार औरेंज जूस है यह नहीं यहां पर रखा तक य मैं मेरे पास तो मैं सब कुछ एक यहां पर और कर देता हूं लेकिन दुकान को मैं आपटे किया क्या है यह इसको मैंने बाइक हैं अब कर लिए लेकिन मेनने इनुन क्या है एक राएक मिनट रुका रीजर ही हैts लेकिन वोज से हम कलर भी पयाट मैंने को क्या पता था यह वैसके सान में थे क्यों नहीं रख पा हुआ इसको परिजा कर लिया ठीक है मैं यह वाली सामान में इसके अंदर रख देता हूँ वैसे यह जारे यह पर चेकोड के लिए काफी सारे लोग आ चूके है काफी शारे लोग आ चुकफ carry कर देता हूँ यह days को जल्दी जल्दी से इनका चिकोड कर देते हैं तो sales तो काफी अच्छे से हो रहे अभी मेरे पस काफी अच्छे से पैसे भी है तो मैं वापस सारे सामान को order कर देता हूं और वैसे न मेरे को एक light भी extra lights order करने हैं और साथ में ये सारे सामान भी चलो मैंने purchase कर लिया, काफी सरे पैसे थे, सब खतम हो गए और यहाँ पर तो बहुत सारे सामान भी आ चुके है तो वैसे यह feel करेगा तो बहुत time लग जाएगा वो तो आप सब लों को पता ही, तो मैं ही feel कर देता हूँ यह दो कर लिया, तो वापस यहाँ पर खड़ा रहा गया फिल तो बार-बार मेरे को यह करना पड़ रहा है तो अभी जितने भी customers ते वो भी चले गए तो अगले दिन को start करते है day 30 भी यहाँ पर complete हो चुकी है चलो बढ़िया, अगले दिन को भी मैंने start करते है sugar का price increase हो चुका है तो मैं यहाँ पर check कर देता हूँ आरे यहार बहुत ज़्यादा increase हुआ है तो मैं यहाँ पर 5 कर देता हूँ और इसे में 6 कर देता हूँ चलो थोड़ा सा ही मैंने price increase किया ज़्यादा मैंestruct करूँगा ना फिर वो लोग लेंगे ने वही दिक्कत है बस यार अभी भी कितना देर खड़ा रहेगा यहाँ पर इतना ज्यादा स्पेस तो है यहाँ पर भी खाली है यहाँ पर भाई क्या चाहिए और क्या चाहिए इसे मेरे को समझ में नहीं आ रहा है यह पताने कब फिल करेगा जिसके वरोस में रहेंगे ने तो यहाँ पर सेल से नहीं होंगे फिर फिलाल तो मेरे लाइट तो पर्चेस किया लेकिन यहाँ पर लाइट ही नहीं लगा तो अभी मैंने यहाँ पर लाइट भी लगा दिया तो सुच को भी आन कर देता हूं यह कितना ज्यादा बढ़िया लग रह इसको क्या करना है यह देखो अभी भी यहां पर है तरक्सर फुल इंस टोर है पता ने यह करता क्यों नहीं कुछ समझ है नहीं नहीं आरो में रखो तो गाइस फिलाल मैं सोच रहा हूँ यहाँ पर ना और एक license purchase कर लेते हैं क्या बोलते हैं थोड़ बत पैसे भी है तो license के लिए ओके जादा पैसे भी नहीं चाहिए 550 डॉलर्स ही चाहिए पैसे भी इतने पैसे मेरे पास है तो मैं काम करता हूँ इने भी purchase कर लेता हूँ तो अभी market में धीरे धीरे बहुत सारे समान भूब लेगा हूँ तो इन चाहिए उंको मैं और कर देता हूँ कितने हूँगे वैसे ज़्यादा पैसे नहीं है चलू मैं और कर सकता उत्तूं तो मैं और भी कर दिया है एक बार देखते हैं सारे समन आगे न, I think ये नहीं है I think जितना मिरा को लगते हैं इसको freezer में रखना पड़ेगा ने इसको freezer नहीं रखना पड़ेगा, freeze में रखना पड़ेगा इसको इसका मतलँ मिरे को और भी यहां पर freezes शाहिए होंगे यह शायद आइस क्रीम से जितना मेरे को लगता है वैसे यहाँ पर काफी सारे चिकोट्स के लिए भी आ गए लोग तो मैं सबसे पहले इसे ओपन कर देता हूँ यह देखो कितने सारे लोग आ गए कस्टमर्स तो काफी अच्छे से आ रहे हैं और सामान भी बहुत सारे ले रहे है ओ शायद मैंने इनका प्राइस अभी सेट ने किया एक बर मेरे को चिक कर ना पड़े गया मैंने सामान तो रख दिया लेकिन उनका प्राइस ही मैंने सेट ने किया तो फिलाल इसका मैं 2.3 रख देता हूँ और इसका 4.3 रख देते हैं और इसका भी 4.3 रख देता हूँ ज़्यादा प्राइस तो मैं यहाँ पर increase नहीं कर रहाlusion कम price नहीं कर रहाऊं चलो अभी तो मैंने सबके price यहाँ पर रख दिया तो अभी काफी बढ़िया है तो अभी सबसे भेले लेना को एक freeze order करनी पड़ेगी यह freezer है मैंने गलती से freezer order कर दिया 550 डॉलर का लुकसान हो गया ठीक है मैं एक काम करता हूं यह वला freeze को order कर देता हूं I think मेरे सबसे मेरे को दो चाहिए होंगे ओ अभी मैं order भी नहीं कर पाऊंगा 9 बजगे ना अभी कुछ customer से चलो इनका check out होने तक मेरे को इंतजार करना पड़ेगा यार यहां पर इतने सारे सामान है पता नहीं यह क्या करता है और कामचोर पता नहीं मेरे को तो एकदम गुसा आ रहा है यह इसके उपर और उपर से पैसे भी लेता है वो अलग चलो तो फिर सारे customers चलेगे day 31 भी complete हो चुकी है सबसे पहले यह जो freezer यह मैं order कर देता हूँ और दुकान को भी open कर देते है फिलाल इसको रखेंगे कहां पर लेकिन यहां पर रखना पड़ेगा फिलाल इसको मैं बीच में रख देता हूँ और इससे मैं यहां पर रखा देता हूँ यह यह freezer मैंने बिकार में खरीद लिया अब यहां पर space भी नहीं है पता नहीं मैं इसको कहां पर रखाँगा फिलाल तो मैंने यहां पर बीच में लगा दिया इसे मैं चाहूं तो यहां पर वेडिकली लगा सकता हूं मेरे सबसे तब क्या है कि मेरे को जादा स्पेस यहां पर मिलेगा तो अभी क्या है कि इसको मैं यहां पर लगा देता हूं तो यहां पर भी स्पेस होगा तो यह काफी अच्छा है तो अभी इसको और तोड़ा से यहां पर और यहां पर फ्रीजर भी है और यहां पर शेल्फ भी है मैं एक काम करता हूँ यह तोड़ सा बिकार लग रही है यह लेकर मैं यहां पर लगा देता हूँ चलो अभी यहां पर पूरा शेल्फ की सेशन है और यह फ्रीज को भी मैंने यहां पर लगा दिया तो अभी काफी कर सकता क्या यह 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 टाइम पस कर रहा है यह बहुत जादा फिलाल तो अभी शेल्फ शब्ष भी मैं चाहूं तो ऑडर कर सकता हूं लेकिन उस से पहले आइधिंग में ने कौश सामान ओडर करने पड़ेंगे तो मैं काम करता हूं सारे ना एक एक यहां पर और कर देता हू मेरे सबसे यह ज़्यादा पैसे हो जाएंगे एक बर मेरे को चेक करना पड़ेगा और बस थोड़े से पैसे चाहिए मेरे को थोड़ी देर मैं इंदिजार कर लूँगा यह फिर एक काम करते हैं इसे ओपन कर देता हूँ ज़्यादा लोग तो नहीं है यार वैसे अभी तक इसने फिल नहीं किया मैं इसे फिल कर देता हूँ फिला तो पैसे तो हो चुके तो मैं एक काम करते हूँ जिल्दे से ओडर कर देता हूँ नहीं तो 9 बच जाएगा तो मैं ओडर भी नहीं कर पाऊँगा आई तिंग चेकोट के लिए यहाँ पर मैं एको ओपन करने पड़ेगी हाँ थोड़े बद कस्टमर्स आ चुके है वैसे अच्छी बात यह है कि कस्टमर्स तो काफी अच्छे से आ रहे है बस मैं एको सामान जो है फिल करते रहना पड़ेगा तो आज का दिन भी कंपलीट हो चुकी है डे 32 तो अगला दिन को स्टार्ट करते है तो मिल्क का प्राइस जो है रेडियोज हो चुका है और चॉकलेट बार्स का भाई प्राइस रेडियोज हो चुका है तो अभी तो फिलल मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर यह जो भी चीज़ है ना में यहाँ पर fill कर देता हूँ वैसे यह ने बिकार में मंगवा दिया क्योंकि यहाँ पर ज़्धा space नहीं है, यहाँ पर देख सकते हो और उपर से काफी ज़ादा यह space भी occupy कर रहे है ज़्यादा फिलिंग तो है इन्हें इससे एक नॉर्मल फ्रीशे में खरी लेता है बहुत ज़्यादा स्पेस ये खंजिम कर रहे है तो फिलाल तो यहां पर जितनी भी चीजे थे वो तो मैंने फिल कर दिया यहां पर इसने कुछ चीजे लगाया था इसे भी मैं फिल कर देता हूँ वैसे और आई थिंग चेकोट्स जो है फुल हो चुका है इलाल तो इन सब का मैं चेकोट कर देता हूँ ओके चलो तो अभी में रपस बहुत सारे पैसे है आई थिंग कस्टमर्स कह रहे हैं कि कुछ चीजे वो लोग फाइंड नहीं कर पर है ओके चेकोट भी फुल हो चुका है तो मैं एक काम करता हूँ जली से ना मार्केट से यह सारे चीजे मैं यहां पर मंगवा लेता हूँ यह फ्लोरी जादा तर भतम हो रही है क्योंकि यह आर्ट ही मिलता है ना तो मैं एक काम करता हूँ यह सब कुछ चीजे मंगवा देता हूँ ओके कितने होंगे जादा पैसे तो नहीं है मैं खरी सकता है तो मैं खरीद लेता हूँ तो फिलल थोड़ी दिर में वो फिल कर देगा तब तक मैं एक काम करता हूँ यहां पर छे कोट को भी ओपन कर देता हूँ ओके काफी सारे चीजे यह लोग बोल रहे के फाइंड नहीं कर पर है ग्रीन जूस पताने वो भी मिल नहीं रहा और डे भी कंपलीट हो चुकी है यार अपना आबे यार यह करता ही नहीं है यार भाई कितना जादा काम चोर है यह तो यह फिलिंग करता ही नहीं है यह दो का आई तिंक और थोड़ी देर रुके गा यह मेरे साब से भाई साब यार बहुत जादा गुसा आ रहा है यार मेरे को तो भाई इसको एक ही जगा मिलती है कि यहां पर फिल नहीं कर सकता है भाई बन कर रहा है इसको फाईर ही कर दूँ यार बहुत जादा गुसा आ रहा है वैसे तो हो गया लेकिन यहां पर और भी चेकवाट्स भाकी है खलो अभी फिलाल तो सारे चेकवाट्स तो तो कंफ्लीट हो चुकी है अगरे दिन को स्टार्ट करते है यह थोड़े तोड़े तोड़े अगर सेल हो रहा ना फिर Anda बबबब पकड़ के रखा इससे अच्छा तो कम से कम स्टोरेज में रख देता यार क्या है इन लोग को में क्यों रखता हूं फिर वैसे में को बहुत जादा गुस्सा आ रहा है काफी टाइम से वहां पर ही घड़ा है फिर काम करता मैंनेजमेंट में चलते है इसको फायर कर के लिए 2600 डॉलर्स शाहिए है तो बहुत जादा है अभी तो अपने पस उतने पैसे ही नहीं है और उपर से यहाँ पर सामाद भी मेरो कोई फिल करना है अबिक्स, तो अज का दिन भी कमप्लीट हो चिका है तो अभी अगले दिन का स्टार्ट करते हैं तो और बे कुछ चीज़े हैं तो में काम करता हूँ यहाँ पर जल्डे से फिल कर देता हूँ तो guys अभी मैं चाहूँ तो एक और cashier को hire कर सकता हूँ लेकिन क्या है कि यह बहुत जादा पैसे हो जाएंगे और वैसे भी क्या है कि यह bills भी काफी जादा बढ़ चुके है तो अभी तो मैं इसे hire नहीं करने वाला हूँ वैसे मैं चाहूँ तो और एक products का license मैं खरी सकता हूँ यह बाद में लेंगे फिलाल अपनी market को पूरी तरीके से सामान से भर देंगे तो अभी मेरे पस थोड़ी बहुत पैसे है तो मैं काम करता हूँ जितना मैं products खरी सकता हूँ उतना मैं खरीद लेता हूँ वापस यह खड़ा रहे गया भाई इसको तो कुछ नहीं कर सकते है चोड़ो अभी तो यह सारे सामान मेरे को फिल करना पड़ेगा वैसे यह बोल रहा है कि racks are full ऐसा कोछ बोल रहा है एक काम करता मैं एक और rack को ना order कर देता हूँ शायद अब यह ठीक से रखेगा जितना मिलको लगता है मैं चाहूँ तो यहाँ पर small rack पर मंगवा सकता हूँ एक और बड़ी rack यहाँ पर order कर देता हूँ चलो मैंने यहाँ पर बड़ी rack भी on कर दिया lights को भी on कर देते हैं तो अभी यह ना मैं यहाँ पर लगा देता हूँ चलो अभी यह भी लग चुकी है चलो अभी मेरे सबसे यह शायद काम करेगा मेरे सबसे फिलाल तो यह सामान तो बर रहा है अभी क्या करेगा देखते हैं वापस खड़ा हो जाएगा शायद ने ने चलो अभी यह ठीक से काम कर रहा है तो यह काफी बढ़िया है फिलाल यहाँ पर चेकोट भी फुल हो चुका है शायद तो मैं एक काम करते हैं थोड़ी देर मेरे को चेकोट यहाँ पर करनी पड़ेगी ओके चलो तो आज के दिन भी कंप्लीट हो चुकी है डे 35 अभी अगले दिन का स्टार्ट करते है अभी न यह काफी अच्छा काम कर रहा है जैसे मैंने दूसरा रैक पर्चेस किया ना तो काम अच्छे से कर रहा है वैसे मैंने को समझ में या रहा है इतना ज़ादा स्पेस यहाँ पर है ना फिर भी पताने ओके यहाँ पर अगर तुम देखोगे ना हर एक का यहाँ पर सिंबल है तो उसकी वज़े से शायद यह नहीं रख पा रहा है तो के अब ही मैं समझाया और अभी तक मेरे को समझ में नहीं आया था फिर यह काफी टाइम लगा रहा है मैं भी इसका मदद कर देता हूँ तो अभी मेरे यह सबसे ठीक से काम करेगा फिलाल तो सबसे बले दुकान को ओपन कर देता हूँ वैसे मैंने बहुत सारे सामान यहाँ पर ओर्डर कर दिया तो यहाँ पर फिल करने में तो काफी टाइम जाएगा ओके यह चॉकलेट पर जादा एक्स्पेंसिव है क्या? हाँ यह तो जादा एक्स्पेंसिव है फिलाल मैं एक काम करता हूँ इसे 3 डॉलर कर देता हूँ तो फिलाल तो यहाँ पर check out भी full हो चके है जल्दी से मेरे को यह वाली check out को open करनी पड़ेगी तो अभी मेरे पास आपस से बहुत सारे पैसे है तो मैं एक काम करता हूँ वहाँ पस सारे सामान ओर्डर कर देता हूँ वैसे water bottles नहीं ये करकर बोल्ड रहे थे फिलाल इतने सामान मैं ओर्डर कर देता हूँ I think light चली गया क्या Okay light को मेरे को on करनी पड़ेगी तो बहुत सारे सामान आ चुके है मेरे ये साब से ये फिल कर देगा लेकिन water bottles मेरे को यहाँ पर फिल करनी पड़ेगी क्योंकि वो खतम हो गया यर वैसे साथ मेरे को selfs भी order करने है यहाँ पर देख सकतो ये भी almost fill हो चिके है और मेरे को यहाँ पर selfs भी चाहिए होंगे और उपर से ये fridges मेरे सबसे ये fridges बहुत जादा space ले रहे तो मेरे को इनको निकाल देना है यार इनको न एक item पर नहीं मिल रहे है तो हमारे लिए एक XP कम हो रही है ये थोड़ा सा बिकार वाली चीज है चलो आज का दिन भी complete हो चुकी है यहाँ पर देख सकतो बहुत सारे customers जो है satisfied नहीं हो रहे I think उनको जो products मिल लेते हैं वो नहीं मिल रहे है तो फिला तो सबसे पहले मैं दुकान को open कर देता हूँ यार इतने सामान होने के बावज़त भी उनको सामान नहीं मिल रहे ठीक से यह अगर ठीक से fill कर देता है ना तो उतना दिक्कत नहीं होती वैसे मेरे सबसे कुछ shelves भी चाहिए होंगे तो I think दो हो जाएंगे शायद यहाँ पर मैं दो रख सकता हूँ और freezer भी चाहिए होगा एक काम करता हूँ यहाँ पर यह double freeze में एक मंगवा लेता हूँ यह वाले self fighting ज़्यादा space ले लेगा एक काम करता हूँ मैं हर बर तो यही self use कर रहा हूँ वैसे यह चोटे वाले भी शायद अपने काम आ जाएंगे यह में दो order कर देता हूँ ज़्यादा पैसा हो रहा है और साथ में यह वाले एक order कर देता हूँ यह मैं एक और order कर देता हूँ इसे रहने दो मैं यह वाला order करता हूँ चलो बहुत ज़्यादा पैसा है 1000 डॉलर्स का मैंने selfs ले लिया यहाँ पर वाईसा बॉक्सेस तो बर गया गया यह वाला यहाँ पर लगा देता हूँ यह वाईसा यहाँ पर नहीं होगा मेरे को यहाँ पर ही लगानी पड़ीगी वाईसे यहाँ पर देख सकते हूँ यह बहुत ज़्यादा space ले रहे है फिलाल तो एक काम करते हैं इससे निकालो यहाँ पर अभी के लिए मैं इससे यहाँ पर लगा देता हूँ और यह जो freeze है यहाँ पर लगा देते इससे ज़्यादा space हमें मिलेगा इसमें तुम देख सकता हूँ मैं सिर्फ 4 चीज़े ही रख सकता हूँ और यहाँ पर देख सकता हूँ मैं कितने सारे 5 रख सकता हूँ 1, 2, 3, 4, 5 और यहाँ पर और 5 कितना जादा space मेरे पास रहेगा बेकार में मैंने इसे order कर दिया था तो खेर वैसे मैंने कुछ shelf भी order किया यह वाला shelf यहाँ पर हो जाएगा ना हाँ चलो बढ़िया यह चोटा वाला shelf भी काफी बढ़िया यार वैसे यह वाला self मैं कहाँ पर लगाँ यहाँ पर लग सकता हूं यहाँ पर नहीं लगा सकता हूं इसके लिए ना मिरे को एकदम कोने पर लगाना पड़ेगा फिलाल तो मैंने यहाँ पर लगा दिया इज़ेस्ट मिरे को यहाँ पर करनी पड़ेगी वैसे अभी इसका लगाने का जगा तो यहाँ पर है ही नहीं या फिर मेरे को अपने computer को निकालना पड़ेगा और इसको कहीं और रखनी पड़ेगी तो मैं काम करता हूँ यहाँ पर नहीं लगा सकता हूँ फिलाल तो इसे यहाँ पर लगाता हूँ और इसे उटा कर यहाँ पर लगाने के कोशिश करते है आभी बढ़िया है तो अभी इस computer का कहाँ पर लगाऊ इस computer को तो लगाने यहाँ पर लगाना पड़ेगा फिलाल मैं अभी के लिए तो यहाँ पर computer लगा सकता हूँ यर वैसे क्या है कि इस freeze को निकालना पड़ेगा यह बहुत जादा space ले रही है और यहाँ पर मैं जादा चीजे भी नहीं रख सकता हूँ यर मेरे को एक चीज चेक करनी है क्या मैं इसके उपर लगा सकता हूँ क्या ने ने उपर तो नहीं लगा सकता हूँ तो फिर मेरे को इसे यहाँ पर ही लगाना पड़ेगा नहीं तो एक काम कर सकता हूँ यर इससे निकालो अभी इसका जरूरत नहीं है ना तो मैं एक काम करता हूँ इसको box के अंदर रख देता हूँ यहाँ पर इससे मैं यहाँ पर लगाना नहीं सकता हूँ तो मेरे को यहाँ पर यहाँ पर यह से लगाना पड़ेगा तो अभी यहाँ पर थोड़ी वह स्पेस हो चिकी है तो इसे निकालो और यहाँ पर भी मैं सेल्फ लगा देता हूँ चलो अभी काफी बढ़िया हो चिकी है खिलाल थोड़ी वो सेल्स हो जाएंगा तब मैं अपने दुकान को और भी बढ़ा दूँगा ऐसा यहाँ पर मेरे को चिकोट को उपन करना पड़ेगा यह इस कम्पेटर को थोड़े से रोटेट करते है चलो बढ़िया आज का दिन भी कम्पलीट हो चुकी है अभी भी कर्ष्टमर्स जोए काफी ज़दा सैडिस्फाय नहीं हो रहे क्या है कि उनको जो सामान चाहिए नब वो यहाँ पर नहीं मिल रहे एक भी अगर नहीं मिल रहे है तो वो काउंट कर दे रहे अभी कभी एक दो सामान ऐसे उपर नीचे हो जाते है खिलाल मैं एक काम करता हूँ यहाँ जो भी सामान है वो मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ यार मैं दुकान उपन ने किया यार वैसे सबसे पहले दुकान को उपन करो और वैसे मेरे को और सामान यहाँ पर ओर करनी चाहिए तो मैं काम करता हूँ, सारे सामन यहाँ पर order कर देता हूँ चलो मेरे सबस इतने काफी है, तो मैं order कर देता हूँ काफी सारे सामन मैंने यहाँ पर order कर दिया, यह देख सकते हो यह fill कर रहा ना, चलो ठीक है, अभी अच्छे से fill कर रहा चलो इसे hire कर ही लेते अच्छा hundred dollars अभी मेरे को pay करना पड़ेगा इसके लिए फिलाल तो थोड़ी देर रुकना पड़ेगा तब जाकर मैं इसे hire कर सकता हूँ थोड़ी बूत पैसे हो चुके है मेरे सबसे अभी मैं इसे hire कर सकता हूँ चलो मैंने hire भी कर दिया है और यहाँ पर employee आ चुका है तो अभी तो यहाँ पर दो दो जग़ा पर cashier है तो यह काफी अच्छी बात है I think इसको थोड़ा से शायद space ची होगा मैं थोड़ा से इसे पीछे कर देता हूँ वैसे हर साथ में मिरे को अपनी session को भी upgrade करनी पड़ी कि फिलाल मैं इसे निकाल सकता हूँ इसे निकाल कर यहाँ पर रख सकता हूँ और अपनी computer को थोड़े बत पीछे भी कर सकता हूँ चलो अभी काफी अच्छी से space हो चुका है मेरे सबसे इसको ना मेरे को कोने पर लगानी चाहिए तब बढ़िया होगा फिलाल तो यहाँ पर space तो नहीं होगा अभी के लिए मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ तो बाकी यह fill कर रहा है यार अभी भी ना कुछ-कुछ चीज़े यह लोग find नहीं कर रहे वैसे भी इतनी सारी चीज़े है ना फिल करने में तो टाइम लगेगा ही वैसे मैं चाहूँ तो यह वाला self यहाँ पर लगा सकता हूँ और थोड़ा सा space यहाँ पर बचेगा सेम इसी तरीके से यह वाला self एक और यहाँ पर लगा दूँगा तो उसकी वैज़े से यह जितना टाइम लगा रहे ना बरने में उससे भी जल्दी यहाँ पर सारे चीज़े सेल हो जा रहे वैसे मैं चाहूँ तो हूँ यहाँ पर एक और को हाईर कर सकता हूँ I think मैं और storage level इंक्रीस करने पड़ेगी और 4 racks को भी रखना पड़ेगा वैसे levels तो हो जाएंगे उसकी दिक्कत नहीं है तो मेरे यह सबसा भी मेरे को storage खरीदना पड़ेगा तो मैंने यहाँ पर storage करीद लाए एक बर मैं चेक करता हूँ सबसे बड़े दुकान को ओपिन करो ओके थोड़ी वो स्टोरेज तो यहाँ पर बन चुकी है रैक्स बड़ी बात नहीं है मैं रैक्स भी खरीद लूँगा वैसे एक बार रैक्स शेक करते कितने होंगे मेरे सबसे में स्मॉल रैक्स भी रख सकता हूं जितनो मेरे को लगता है वैसे टॉल रैक्स और स्मॉल रैक्स में जादा फरक भी नहीं है मैं काम करता हूं और मेरे को चार ओडर करने तो हजार डॉलर के करीब यहाँ पर लग जाएंगे तो काफी सारे पैसे है एक बार में अगर दो लोग काम करेंगे ना तो जल्दी जल्दी वो सामान फिल करेंगे तो कस्टमर्स को हर एक चीज यहाँ पर मिलती रहेगी नहीं तो मैं एक काम करता हूं जब तक वो नहीं आगा तब तक मैं ही यहाँ पर फिल कर देता हूं ओके अभी यह वापस यहाँ पर खड़ा रहा गया इसका मतलब मैं यहाँ पर रैक्स और करने है वैसे फिलाल मैं इतने तो और नहीं कर सकता हूं दो और कर सकता हूं चलो ठीक है दो मैंने यहाँ पर और कर दिया तो मैंने यहाँ पर जल्दी से यहाँ पर लगाना पड़ेगा चलो एक में ने यहां पर लगा दिया अब साथ में में यहां पर दूसरा भी लगा दिया तो मेरे सबसा भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां पर कभी कभी prices जो उपर नीचे हो रहे उसके वाज़े से मेरे को यहां पर price change करने पड़ रही है अगर कम हो रही है तो अपना लुकसान हो जा रही है अगर जादा हो रही है तो वो लोग ले ही नेरे ये फ्रिजस ना ये ड्रिंक्स पूरे भर चुके है तो और यहाँ पर लगाने की स्पेस ही नहीं है खिलाल तो मैं और दो रैक्स को भी ओर्डर कर देता हूं उतने पैसे तो मेरे पास है अभी order नहीं कर पाँगा तो day को skip करते है अभी अगला दिन भी start हो चीका है I think slice bread का जो price से increase हो चीका है और भाई सा बहुत जादा increase हो गया तो इसको भी मेरे को change करने पड़ेगी चलो अभी ठीक है तो अभी मैंने यहाँ पर दुकान को भी open कर दिया तो अभी मैं एक काम करता हूँ racks को खरीद लेता हूँ तो अभी जितने भी racks चाहिए वो तो मैंने यहाँ पर खरीद लिया चलो यहाँ पर तो नहीं होगा यहाँ पर लगा देता हूँ चलो अभी यहाँ पर 6 racks भी हो चिके है तो इसका मतलब मैं एक और employee को hire कर सकता हूँ बस मेरे को एक और level increase करने पड़ीगी उसके लिए या लेकिन यहाँ पर जितने भी सामान ते वो तो खतम हो गए तो अभी मेरे को बहुत सारे सामान को भी order करने है लेकिन अभी उतने पैसे नहीं है तो थोड़ी देर मेरे को इंतजार करना पड़ेगा नहीं तो मैं एक काम करता हूँ मैं जितना यहाँ पर order कर सकता हूँ उतना मैं यहाँ पर order कर देता हूँ शलो इतने मैं order कर सकता हूँ और मैंने order भी कर दिया हाँ मेरे सबसे frizzika काफी अच्छे से सामान है वैसे यार यहाँ पर ना हमें जो चीज जादा है वो ही पता चलेगा ना जो चीज नहीं है वो तो हमें पता चलेगा ही नहीं तो फिलाल मैं एक काम करता हूँ यह भी एक order कर देता हूँ चल आज के दिन भी complete हो चुकिए चालीस दिन यहाँ पर complete हो गए तो अब अगले दिन को start करते है सबसे बहुते दुकान को open करो वैसे अभी ना कुछ चीज नहीं है यहाँ पर order करने है यहाँ पर चीज नहीं है ऐसा करकर यह बोल रहे हैं तो मेरे को चीज order करने है तो यह भी मैं तीन order कर देता हूँ अभी क्या है कि मैं यहाँ पर देख रहा हूँ मतलब यहाँ पर customers बोल रहे है जो चीज नहीं है तो वही चीज मैं यहाँ पर order कर रहा है तब क्या है कि मेरे को भी ठीक से पता चल रहा है और बाकी यहाँ पर filling करने के लिए मैं भी इसका मदद कर रहा हूँ यहर वैसे न मेरे को हर दिन यहाँ पर pricing चेक करनी पड़ेगी किमकि क्या है कि यह pricing उपर नीचे हो रहा है यह दिखो इसका price जो increase हो चुकी है वैसे यहाँ पर जादा तो increase नहीं हुआ है अगर जादा increase नहीं हो तो फिर ठीक है लेकिन अगर यहाँ पर देख सकता हो थोड़े बहुत कम भी हो चुका है तो यह चीज़े मेरे को यहाँ पर देखनी पड़ेगी नहीं तो वो लोग फिर लेंगे नहीं तो वही दिक्कत है वैसे मैं अभी किया आना जादा तर market price ही लगा रहा हूँ यहाँ पर यह बोल रहे कि peanut butter थोड़े से जादा price मैंने लगा दिया वैसे उतना भी जादा मैंने नहीं लगाया चलो ठीक है मैं थोड़े से कम कर देता हूँ फिलाल अभी ना मेरे पस थोड़ बत पैसे बन चुक है तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर सारे चीज़े एक एक यहाँ पर मंगवा सकता हूँ तो उतने मैं मंगवा देता हूँ चलो फिलाल इतने purchase कर लेते है मेरे सबसे यह धीरे धीरे यहाँ पर बर देगा वैसे यहाँ पर देख सकता हूँ मैं जितना भी सामान यहाँ पर बर रहा हूँ उतना ही जल्दी यहाँ पर सामान फिल भी हो रहे तो यह काफी अच्छी बात है वैसे गाइस मैंने काफी टाइम से यहाँ पर जारे वैसे मेरे को यहां पर फिल करनी पड़ रही है वैसे है मैं क्या है कि यह ड्रिंक्स ना कुछ जादा ही मांगवा रहा हूं I think यह उतने जादा सेल्स नहीं हो रहे जितना मेरे को लगता है यह काफी जादा यहां पर है और यहां पर भी है इतने सेल्स तो नहीं हो रहे जितना मिरे को लगता है और उपर से मैं से बार बार यह वाले चीजे उपर आप कर रहा हूं मीरे को ना भी जितना हो चोगे है उतना चीजे बरनी पर दाद सबस्दा है पस थोड़ी बद पैसे है, तो मैं एक काम करता हूँ, शेल्फ्स यहाँ पर बहुत ज़दा स्पेस है, तो शेल्फ्स में रखने के लिए जो भी सामान है न वो मैं यहाँ पर ओर्डर कर देता हूँ, यह मEREको 2-3 ऐसा और करने क्योंकि फ्लोर सबसे ज़दा बिगता है, और उसके बद पास्ता भी अच्छे कासा बिगता है, तो यह शेल्फ्स में रखने वाली चीजे मेरको 2-3 और करने है, और काफी भी ज़दा बिगता है, चीज भी बिगता है, ये mail के ये सारी चीज़े मेरे को order करने पढ़ेंगे बाकी ये freeze में रखने वाली चीज़े तो मैं नहीं लेने वाला हूँ freeze वो ऐसे भी अपने काफी अच्छे से fill हो चुका है को कि कितने पैसे होंगे चलो ठीक है मैं इसे purchase कर सकता हूँ तो मैंने purchase भी कर दिया वैसे मैं भी एक काम करता हूँ यहां पर इसका मदद करता हूँ नहीं तो आपको पता है यह बहुत देर लगाता है यहां पर यह वाली shelves ना काफी ज़्यादा space है यहां पर मेरे को fill करनी चाहिए चलो अभी आज का दिन भी complete हो चुकी है तो अभी अगले day को start करते है फिलाल यहां पर बहुत सारे सामान है यह भी मेरे को fill करना है यह दुकान ना बार बार close क्यों हो जाती है मैं भूल जाता हूँ इसे open करने में चलो यहां पर थोड़ी वो सामानत मैंने काफी अच्छे से fill कर दिया यहां पर वैसे और भी कुछ space है थोड़ी बत पैसे आएंगे ने तो मैं order कर दूँगा यहां पर apple juice नहीं है करकर यह बोल रहा है तो शायद मैंने apple juice order किया नहीं है चलो ठीक है मैं एक apple juice और green juice order कर देता हूँ शायद दोनों खतम हो गया क्या हाँ orange juice भी खतम हो गया था और apple juice भी खतम हो गया तो ठीक है मैं यहां पर लगा देता हूँ यहां पर यह वाली drinks ना बहुत ही मुश्किल से sale हो रहे यह मेरे को अभी order नहीं करना तो यहां पर वापस से थोड़ी बत चीज़े sale हो चुके है और कुछ items में यहां पर customers को नहीं मिल रहे तो फिलाल मेरे को वह सारी चीज़े यहां पर order करने पड़ेंगे जादतर self वाली चीज़े यह नहीं मिल रहे मैं एक काम करता हूँ सारी चीज़े यहां पर दो तीन ऐसा extra ही मंगवा देता हूँ यह सोड़ा वगरा यह सारी चीज़े मेरे पास है यह मैं order नहीं करने वाला हाँ मेरे सबसे इतनी काफी होंगे यह मैं order कर देता हूँ यहां पर बार बार lights क्यों बंद हो जाते lights भी मेरे को यह on करना यहां पर तो बहुत सारी चीज़े आ चुके है racks तो काफी अच्छी से यहां पर है थोड़ी बहुत सामन यहां पर है पताने यह कब feel करेगा वैसे मैं चाहूँ तो एक और को रख सकता हूँ कल मैं उसको रख दूँगा क्या है न थोड़ी बहुत पैसे कम मिल रहे है इसलिए मैं नहीं रख रहा हूँ तो गाइस अभी न मैं सबसे पहले यहां पर इस employee को hire कर लेता हूँ चलो बढ़िया तो अभी अपने दुकान में चार employees काम कर रहे है यहां पर देख सकतो counter पर दो लोग है और re-stalker भी यहां पर दो लोग है तो यह काफी अच्छी बाते जल्दी जल्दी यह लोग बना देंगे वैसे यह door तो अभी भी lock है यहां पर मेरे को hour storage करीदना पड़ेगा तब जाकर यह वाली door open होगा शायद मैं ऐसा सोच रहा हूँ तो guys I think sugar powder यहां पर खतम हो चुकी है तो मैं एक काम करता हूँ जितने भी shelf में रखने वाली चीज़ है ना वो मैं वापस यहां पर order कर देता हूँ सब दो दो ऐसा order कर रही देता है वैसे अभी मैंने notice किया यहां पर मेरे को यह बता रहा है कि मेरे पस कितने है यह देखो यह floor मेरे पस बिलकुल भी नहीं है तो यह देखो शुगर बिलकुल भी नहीं है तो यह मेरे को बता रहा था लेकिन मैंने notice नहीं किया फिर ठीक है तो फिर जो कम है ना वो मैं यहां पर order कर देता हूँ I think इतना काफी है यह मैं order कर देता हूँ बहुत सारे पैसे चलेगे लेकिन मेरे जिसाब से इनको फिल करने में तो काफी टाइम लगने वाला है दो लोग है लेकिन फिर भी काफी टाइम ले रहे है यह फिल करने में तो यह काम करता हूँ मैं भी इनका मदद कर देता हूँ मेरे जिसाब से अभी क्या है कि यहां पर देख सकतो तो मैं अगले शेशन भी यहाँ पर खरीद लूँगा वैसे अभी दिक्केत किया है कि अगले शेशन 2600 डॉलर्स मेरे को पे करने पड़ेंगे और यह बहुत सादा पैसे है खेर अगर अगर अपग्रेड करने तो करनी पड़ेंगी तो फिलाल आज का दिन का यह आखरी कस्टमर है एक हतम होते हैं हम डे को भी एंड कर देंगे चलो अभी डे 44 भी यहाँ पर खतम हो चुकी है अगले दिन को स्टार्ट करते है यह सारे बॉक्स नीचे क्यों गिर गया है फिलाल तो मैं दुकान को उपन कर देता हूँ वैसे मेरे सबसे यह लोग देख लेंगे तो आज मैं सूच रहा हूँ मैं एक भी आइटेम यहाँ पर और नहीं करने वाला हूँ वैसे तुम लोग देख सकते हो सेल्फ तो काफी अच्छे से फिल हो चुके है यहाँ पर भी देख सकते हो और यहाँ पर तो बहुत सारे सामन मैंने अल्रेडी आडर करके रखा है तो अभी देखते है आज के पूरे दिन में कितने सेल्स होंगे और हमें कितने पैसे मिलेंगे क्या मैं यह सेशन फाइल को अप्ग्रेड कर सकता हूँ 2600 डॉलरस आज मैं रहें को मिल सकते क्या देखेंगे मैं कोई भी सामन यहाँ पर और नहीं करने वाला वैसे भी सामन तो काफी अच्छे साई फिलम मैंने यहाँ पर कर भी दिया और साथ मैं यहाँ पर भी सामने तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो बस आज का end तक देखते हैं कितने पैसे हमें मिलेंगे तो guys अभी almost 6 बच चुके है और तुम लोग देख सकते हो 1300 रुपिस कितना में रपास है मतलब आदे पैसे तो हो चुके है अभी और आदा चाहिए देखते हैं उतने मिलेंगे कि नहीं तो guys अभी day तो end हो चुका है लेकिन यहाँ पर कुछ लोग चिकोट के लिए है तो थोड़ी देर इंतजार कर लेते है तो अभी तो बस एक ही customer यहाँ पर है इसका चिकोट होते ही हमें पता चल जाएगा I think सारे सामन इसने ले भी लिया ओके इसका भी चिकोट हो चुका है I think बस 400 डॉलर बस कम पड़ गए फिर टेके 2000 तक हमने कमा लिया तो यह काफी बढ़िया बात है तो फिलर मैं एक काम करता हूँ day को skip कर देता हूँ day 45 भी यहाँ पर खतम हो चुकी है इस बार तुम लोग देखो गए तो customer satisfaction काफी अच्छे से है तो यह बहुत ही बढ़ी आए फिलर next day को start करते है पास्ते का price नीचे गिर गया coffee जो price है उसका भी price नीचे गिर गया तो एक बार मेरे को यहाँ पर चिक करने पड़ेगी यार इसका ना price जादा हो गया यार मेरा ध्यान ही नहीं हो रहा कभी कभी ना इनका price चेंज हो रही है और मैं जैसा है वैसा ही रख रहा हूँ market price से भी यहाँ पर कम में बेच रहा हूँ तो इसकी वज़े से हमारा तो बहुत जादा लुकसान हो जा रहा फिलाल ना मेरे को prices से एक बर चेक करते रहना चाहिए हर बर यह देखा है मैंने काफी जादा कम यहाँ पर रख रहा हूँ फिर ठीक है मैंने दुकान को open किया ना दुकान को open ही नहीं किया लो भाई फिर फिर अल अभी भी काफी सारे पैसे चाहिए तो मैं काम करूंगा मार्किट्स है ना और कुछ चीज़े यहाँ पर मंगवा लेता हूँ वैसे मेरे सबसे काफी अच्छी से सामान तो है जो चीज़े कम है ना वो मैं order कर देता हूँ यहाँ पर तो अभी क्या है कि मेरे को यहाँ पर पता चल रहे है ना बिल्स पे करना बागी है अभी मेरे सबसे बहुत सारे पैसे जाएंगे यह देखो 500 डॉलर पर मैं आ चुका हूँ 2000 से 500 डॉलर आ गया खेर ठीक है कम से कम मैंने काफी सारे सामान तो यहाँ पर बाई कर लिया ने यह देखो बहुत सारे सामान है तो अभी दो लोग है ना तो यह जल्दी जल्दी बर रहे और यहाँ पर कस्टमर का जो साटिस्फेक्शन डेटा ना वो भी काफी अच्छी से है चलो बढ़िया तो आज का दिन भी कम्प्लीट होची की है इस बार देख सकतो एक भी ऐसा कस्टमर नहीं है जो साटिस्फेर नहीं है लेकिन आज का इंकम ना थोड़ा सा कम हुआ देख सकतो अपना बैलेंस तो इतना है और अभी बस ऐटीन हंडर्ड ही है क्योंकि अपने एंप्लोस को भी मिरे को बिल्स देने पड़ते हैं अभी तुम लोग देख सकता हो इसका मतलब हजार डॉलर ऐसे मिरे को चाहिए होंगे वैसे क्या है कि इतने पैसे अगर मैंने यहां पर लगा दिया ना फिर मिरे को यह सारे चीज़े खरीदने में पैसे नहीं होंगे वैसे फिलाल तो अपने पस काफी अच्छी से सामान है यार मैंने दुकान ओपिन करना ही भूल गया यह तो वैसे मैं एक काम करता हूँ और कर ही देता हूँ मैं वो चीज़े नहीं और कर रहा हूँ जो जादा है यहां पर देख सकते हो यह बहुत जादा है मैं वो ही चीज़े और कर रहा हूँ जो काफी कम है वैसे यार लोग बोल रहे है कि वाटर पॉटल्स का जो प्राइस है वो जादा एक पर मेरे को चिक करने दो यार उतना जादा तो नहीं है काफी कम ही है अगर मार्केट प्राइस इतना सा भी डिफरेंस हो रही है तो यह लोग नहीं ले रहे यार इतना बड़ा सूपर मार्केट चलाने के लिए तोड़ी बहुत पैसे तो चाहिए ही होंगे न और यहां पर यह पास ता कभी प्राइस जादा है करकर बोल रहा है यार इतना सा प्राइस के लिए भी यह बहुत जादा बोल रहा है यार क्या ही बताऊ अभी फिर फिलाल मैं यह पर बहुत सारे सामान को यहां पर ऑडर कर रहा हूं लगबख हजार डॉलर का तो अब्धे मेरे सेल्स अच्छे सा हो जाएंगे ना तो मेरे को जितने पैसे चाहिए वो मेरे को मिल जाएंगे, वैसे यार मैं एक काम करता हूँ, में लोग फिल करेंगे ना तो बहुत सादा टाइम लग जाएगा, मैं भी इनका मदद कर देता हूँ, तो गाइस फिलाल यहाँ पर देख सकते हो, भाई दून काउंटर पर फिल हो चुके है, हाई सब यह पहली बार हो रहा है, इसका मतलब कस्टमर्स काफी अच्छे से आ रहे, जैसे जैसे मैं ज़्यादा सामान यहाँ पर लगा रहा हूँ ना, तो कस्टमर्स और भी आ रहे, और देख सकतों बहुत सारे सामान भी ले रहे, तो यह काफी अच्छी बात है, तो मेरे इसाब से जितना हो सकता, अपने दुकान को मेरे को फिल रखनी चाहिए, यहाँ पर और भी थोड़े बगा स्पेस है, वो तो मैं फिल कर दूँगा, सबसे पहले ना मेरे को अगली सेशन को बाई करने पड़ेगी, लेकिन उसके लिए मेरे को और भी यहाँ पर पैसे चाहिए होंगे, फिल आल तो आज का दिन अल्मोस्ट एंड होने ही वाली है, बस कुछी कश्मस बाकी है, इनका चेकोट होते ही हम डे को एंड कर देंगे, ओके चलो, आज के दिन एंड हो चुक है, वैसे मेरे पास 2600 डॉलर्स तो हो चुक है, लेकिन मेरे को यहाँ पर बिल्स भी पे करने, तो डे 47 भी यहाँ पर एंड हो चुकी है, अगले दिन को स्टार्ट करते है, फ्लोर का प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज हो चुकी है, मैं एक बाद चेक कर लेता हूँ, वैसे मेरे सबसे उतना भी जादा इंक्रीज नहीं हुआ, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर दुकान को ओपन कर देता हूँ, यह भी फ्लोर है ना, ओर भाई सब बहुत जादा इंक्रीज हो गया, यह प्राइस वेरी करता है ना, तो बहुत जादा दिक्कत होती है यार, फिलाल तो मैं मार्केट प्राइस ही रखता हूँ, नहीं तो यह लोग लेंगे नहीं, वैसे हर आप लोग कमेंट करकर बताना, कि मैं मार्केट प्राइस से कम रखो या फिर जादा रखो, वैसे अपने को उतना जादा प्राफिट्स भी कभी कभी नहीं मिलते, यार अभी तो मेरे पर सिर्फ 2200 डॉलर से हर, अभी मेरे को यहाँ पर और भी पैसे चाहिए होंगे, फिर फिलाल मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर सामान फिल कर देता हूँ, तो गाइस फिलाल यहाँ पर जितनी भी शेल्फ से इसे मैंने फिल कर दिया, तो अभी मेरे यह सबसे काफी अच्छे से सेल्स होने वाले है और यहाँ पर काफी सारी चीजे भी खतम हो चिके मेरे यहाँ पर होंगे हाँ यह देखो यहाँ पर यह लोग ने बहुत सारे सामान रख दिया है यह धीरे धीरे यह लोग फिल कर देंगे वैसे मेरे पस तो उतने पैसे हो चिके तो मैं एक काम करता हूँ मैनेजमेंट में जाते है सेक्शन फाइव को खरीद लेते है अब इसके बाद ना 4,400 डॉलर्स लगेंगे तो बहुत जादा है फिलाल कौन सा पार्ट मिला ओके ये वाला पार्ट हमें मिला है तो सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ कंप्यूटर को मैं यहाँ पर रख देता हूँ यार वैसे ना इसका कोई जरूरत नहीं है तो अभी तो इसका जरूरत नहीं तो इसको साइड पर लगा देता हूँ और यहाँ पर यह बड़े बड़े फ्रीजेस भी मेरे को बिलकुल भी पसंद नहीं आ रहे अगर मैं सच में बोलू इसको भी बॉक्स में लगा देंगे तो बहुत बढ़िया होगा ओके मैं बॉक्स में लगा सकता हूँ लेकिन फिलाल तो ठीक ही है क्योंकि इसके अंदर सामान है ना तो वो एक चीज है तो तब तक मैं यहाँ पर लगा देता हूँ तो अभी इसके अंदर मैं कम्पीटर वगर लगा सकता हूँ और शेल्फ भी मेरे को चाहिए होंगे यहाँ पर मैं दो तीन सेल्फ से लगा सकता हूँ यहाँ एक काम करता हूँ ना इसे निकालो यह फ्रिजेस ना बहुत जादा स्पेस लेते हैं ऐसे मैं इसको यहाँ पर लगा सकता हूँ यहाँ पर ही लगा देता हूँ यहाँ पर यह space अच्छे से बचेगा यहाँ पर क्या है कि मैं selfs लगा सकता हूँ तो वो अच्छी बात है तो फिलाल मेरे सबसे मेरे को और भी कुछ चीज़े मंगवाने पड़ सकते हैं यह लोग तो फिल कर ले यहाँ पर तो थोड़े बहुत boxes अभी भी पड़े है यह सबसे पहले मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ फिर सामान ओर्डर करते हैं वैसे अपने storage में यहाँ पर देख सकते हैं तो बहुत सारे boxes इन लोग ने लगा के रख दिया है वैसे यह सारे कब फिल करेंगे यह लोग यहाँ पर मेरे को सबसे पहले एक और light यहाँ पर मंगवानी पड़ेगी वैसे भी आज के दिन तो complete होने ही वाली है यह काम करता है और इससे में पीछे रख देता हूँ यह वैसे भी काफी ज़्यादा space ले रही है और यहाँ पर एक और self आ जाएगा यहाँ पर भी और कुछ selfs आ जाएंगे तो फिलाल तो मैं एक काम करता हूँ ऐसे भी मेरे पास पैसे है तो मैं selfs order कर देता हूँ मैं सोच रहा हूँ freezer भी एक और order कर ही देता हूँ freezer एक चाहिए होगा और यह बड़े वाले self एक में order कर देता हूँ यह वाले self दो order कर देते हैं यहाँ पर लगा दूँगा तो फिलाल इतने चीज़े ओके अभी order नहीं कर पाँगा दे खतम हो गया तो ड़ी देर मेरे को इंतजार करनी पड़ेगे milk नहीं है क्या उके शायद milk नहीं है यह चीज़े मेरे को order करनी पड़ेंगी और यह बाई सब यह freeze तो वैसे भी काफी ज़्यादा खाली हो चुका है तो मेरे यह सबसे freeze की ज़रूरत नहीं है और वैसे भी वह बहुत ज़्यादा महंगा है तो फिलाल यह चीज़े मैं बंगवा देता हूँ लेकिन अभी तो day खतम हो गया इनका check out होने तक मेरे को इंतजार करनी पड़ेगी ओके चॉकलेट बॉर्स खतम हो चिक है यार काफी सारे चीज़े आई तिंग खतम हो गया मेरे को भी order करने पड़ेंगे day 48 भी complete हो चुका है तो next day start करते है सबसे पहले दुकान को open करो तो अभी मैं एक पच्चे कर लेता हूँ जो भी चीज़े नहीं है न उनको मैं order कर देता हूँ चलो जो भी चीज़े चाहिए वो तो मैंने लगा दिया और बस थोड़े से पैसे चाहिए यार तो थोड़ी दिर मैं इंतजार कर ही लेता हूँ एक दो चकोट्स के बाद उतने पैसे तो मिल ही जाएंगे भाई यहाँ पर इतने सारे बॉक्सेस तो है यार यह लोग तो रखेंगे नहीं मैं ही रख देता हूँ पता नहीं यहाँ पर empty space तो है लेकिन यह लोग फिल क्यों नहीं करते है वाक्सेस खाली चोड़ कर क्यों रखते है यह देखो चॉकलेट बार इसको नहीं मिला ओके चलो तो अभी मैं order कर सकता हूँ तो मैंने order पिक कर दिया है तो अभी इस shelf को ना एक को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ हाँ अभी इस freeze को निकाल देते इस freeze को इस तरीके से लगा देता हूँ I think मैंने एक और shelf मंगवाए था ना हाँ इस shelf को मैं इस तरीके से लगाने वाला हूँ एकदम दोनों almost connect हो जाएंगे तो अभी यह काफी बढ़िया लग रही है वैसे इनको कुछ चीज़ें नहीं मिली है तो वो चीज़ें मैं सबसे पहले रख देता हूँ यार मार्केट प्रेस रखने के बाद भी न ये लोग ठीक से ले ही ने रही है ये देखो कितनों जादा कम प्रेस में लगा रहा है I think ये थोड़े से नहीं है इसे मैं और्डर कर देता हूँ मेरे सबसे बाकी सारे चीज़ें यहां पर अच्छे कासे है हाँ बाकी सारे तो अच्छे कासा है तो अभी मैंने इन्हें और्डर भी कर दिया तो फिलाल सबसे बेला लाइट मेरे को चाहिए होगा और ये लाइट में यहां पर लगा देता हूँ चलो बड़िया लाइट तो यहां पर लग चुकी है मैं चाहूँ ना I think एक और लाइट यहां पर लगा सकता हूँ हाँ एक और लाइट यहां पर लगा सकता हूँ तो यहां पर एक और लाइट लगा देता हूँ चलो अभी काफी बढ़िया है, लाइट्स तो काफी अच्छे से लग चुका है, यार लेकिन अभी तक इन लोग ने सेल्फ को फिल क्यों नहीं किया, इतने सारे सामान मैंने ओर्डर किया, फिर भी ये लोग फिल नहीं कर रहे हैं, वैसे फ्रिज चाहिए तो मैं एक और भी य और करके रख रहे हैं, वैसे भी इतने सारे सेल्फ यहां पर मैंने खाली स्पेस है, तो यहां पर रखनी चाहिए ने इनको, यह भी मेर को यह करना पड़ रहा है, धीरे धीरे यह भी मैं निकाल देता हूँ, चलो सारे कॉस्टमर्स भी चले गए, तो अभी डे को एंड करत है, तो नेक्स डे को स्टार्ट करते है, तो अभी मैं एक काम करता हूँ, मेरे पस ना काफी अच्छे से पैसे है, तो यहां पर जो भी चीज़े कम है ना, इन्हें मैं और कर देता हूँ, तो करीब करीब मेरे को पंदर साव डॉलर से हैं, तो और मैं नहीं लगा पाँगा, तो करीब करीब मेरे को पंदर साव डॉलर से हैं, पर चाहिए होंगे, थोड़े बत कस्टमर्स तो आच चुके हैं, तो स्टोरेज पर जितने भी चामन है ना, अल्मोस्ट मैंने निकाल दिया, आई तिंक बस एक और बॉक्स ऐसे पड़े है, यहां पर खाली स्पेस होगा तब भी यह लोग नहीं बरतियार, पता नहीं क्या दिकत है इनका, चलो अभी यह आखरी बॉक्स है, इसको भी मैंने निकाल दिया, फिल करते रहने चाहिए ना, यहां पर इनको, तो सारी सामन मैंने यहां पर लगा दिया, तो अभी जिल्दे से मैं ओर्डर कर देता हूँ थोड़े से सेल्स हो जाएंगे, तो बढ़िया है, एक काम करता है, यह इस काफी को मैं निकाल देता हूँ, अभी इससे ओर्डर कर देते हैं, तो अभी मैं एक बर चेक कर लेता हूँ, बाकी जो सामन चाहिए, वो मैं यहां पर ओर्डर कर देता हूँ, यह तो ठीक टाक है ह चाहिए होंगे यह भी थोड़े से ओडर कर देते हैं कि चलो मेरे सबसे इतने काफी होंगे और 500 डॉलर ऐसे मेरे को चाहिए होंगे यह लोग फिल करेंगे तो बहुत जादा टाइम लगाएंगे यहां पर इतने सारे सेल्फ्स खा लिए है फिर भी यह लोग फिल करते ही नही कर देता हूं तो अभी तो और भी बहुत सारे चीजे आ गए शेल्फ भी काफी अच्छे से है तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है और वैसे न मैंने बहुत टाइम से यहां पर बिल्स नहीं बरे धीकना पड़ेगा कितना जादा हो गया तो अभी यहां पर भी शेल्फ को म है एक सेल्फ ही होगा यहां पर एक ही सेल्फ में और कर सकता हूं यहां पर एक चोटा वाला सेल्फ वो और कर सकते है तो यह वाला मैं एक और कर देता हूं और यह बड़ा वाला सेल्फ है यहां पर लगा देता हूं और यह बड़ा वाला सेल्फ हाँ यह चोटा वाला से यह शाट हो चुका है तो अभी तो काफी बढ़िया लग रहा है यहाँ पर भी अभी मैं अराम से फिल कर सकता हूं तो यहाँ पर भी मैं फिल कर देता हूं तो अभी क्या है कि मैं और भी सामान यहाँ पर और कर सकता हूं ओके चलो तो यहाँ पर भी मैंने काफी अच्छे स तो नहीं है तोड़े बहुत बॉक्स ऐसी है तो मेरे को और यहां पर ओर्डर करने पड़ेंगे तो फिलाल तो आज का डे खतम हो चीज़ का है डे 50 भी यहां पर खतम हो चीज़ की है तो फिलाल तो अगले डे को स्टार्ट करते है तो गाइस आज का जो फिडियो में बस यहां तकी है 50 दिन का खेल खतम हो चीज़ की है बाकि अगले 50 दिन में और भी बहुत सारी चीज़े होंगे जितनी भी अपग्रेड सेनव वो सब कुछ में कर दूंगा और अपना सूपर मार्केट को पूरी तरीके से एकस्पैंड भी कर दूंगा और साथ मैं स्टोरेज को भी मैं पूरी तरीके से एकस्पैंड करूंगा जितने भी अम्पलोई से उनको भी रखूंगा और बहुत जादा पैसे भी कमाने वाला हों तो आज का वीडियो में तो बस यहां तक ही है पचास दिन का खेल तो खतम हो चेकी है अगले पचास दिन का खेल अगली वीडियो में आएगा और वैसे भी तुम लोग देख सकते हो मैंने कितना ज़ादा प्रोग्रस यहां पर किया है और साथ में काफी अच्छे से यहां पर मैंने सामान भी लगाया है एमपलोस को भी लगाया है तो काफी बड़िया प्रोग्रस भी हुआ है तो आज के वीडियो में बस इतना ही तो अगर पसंद आये तो लाइक और साथ में सब्सक्रेब कर ना भूलना मत